गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं अमन आप सभी का Agriculture & GK के ऑफिशियल प्लेटफॉर्म पर स्वागत करता हूं। तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं OPSC AHO exam के बारे में, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर के बारे में, जो कि आपका 2021 का है। ठीक है, तो क्वेश्चन पेपर को डिस्कस करने से पहले आपके लिए एक इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। अगर आप जो है OPSC AHO exam की प्रिपरेशन कर रहे हैं और आप इस एग्ज़ाम को क्रैक करना चाहते हैं तो आप हमारे इस कोर्स को Join कर सकते हैं। इस कोर्स के अंदर आपको 250 प्लस वीडियोस मिल जाएंगी। इसके साथ ही साथ जो है आपको पीडीएफ फॉर्म में नोट मिल जाएंगे जिनको आप डाउनलोड कर सकते हैं, और आपको 20 प्लस मॉक टेस्ट मिल जाएंगे जो कि आपके प्रीवियस ईयर के एग्जाम पेपर होते हैं उनके बेस पे और प्लस आपके सिलेबस बेस पे बनाए गए हुए हैं। इसके अलावा आपको जो है फ्री इंटरव्यू गाइडेंस दी जाएगी, साथ ही साथ जो है आपके जो डाउट्स होंगे उनको भी क्लियर किया जाएगा, और 24/7 आवर्स के लिए आपको जो है रिकॉर्डेड वीडियोस मिल जाएंगी जिनको आप कभी भी आप देख सकते हैं। ठीक है, इस कोर्स का जो प्राइस है सिर्फ 2999 रुपीज़ है। अगर आप इस कोर्स को परचेज करना चाहते हैं तो आप हमारी ऐप Agriculture & GK से इसके परचेज कर सकते हैं, या फिर हमारी वेबसाइट agriculturegk.in से भी इसे परचेज कर सकते हैं। परचेज करने का जो लिंक है आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ठीक है, अगर आपकी किसी भी प्रकार की कोई क्वेरी है तो भी आप जो है हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। कॉन्टैक्ट नंबर भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं ये क्वेश्चन पेपर। ये क्वेश्चन पेपर आपका 2021 का है। ठीक है, OPSC AHO का। इससे पहले जो है मैं 2029 का जो क्वेश्चन पेपर है वो करवा चुका हूं। अगर आपने अभी तक उसको नहीं देखा है तो आप उसे जाकर देख सकते हैं, उसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा। ठीक है, एक बार इस क्वेश्चन, क्वेश्चन पेपर को स्टार्ट करने से पहले एक बार इसके पैटर्न पे जो है नज़र डाल लेते हैं। तो देखिए स्टूडेंट, इस क्वेश्चन पेपर में आपके टोटल जो है 200 क्वेश्चंस हैं। हर एक क्वेश्चन जो है आपका 1 मार्क्स का है। आपके एमसीक्यू क्वेश्चन है, फोर, फोर एमसीक्यू जो 4 आपके ऑप्शन दिए हुए हैं। ठीक है, नेगेटिव मार्किंग है इसके अंदर 0.25 की। ठीक है, इसके साथ ही साथ है जो इसका टाइम पीरियड है आपका 2 आवर्स का है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। सभी फटाफट जुड़ जाइए, लिंक को शेयर कर दीजिए फटाफट।
तो देखिए इस वीडियो इस क्वेश्चन पेपर का जो आपका पहला क्वेश्चन है बहुत ही इजी क्वेश्चन है, ठीक है, आप इजीली इसे आंसर कर सकते हैं। पहला क्वेश्चन है आपका सेक्सुअल प्रोपोगेशन इज थ्रू, ठीक है, जो आपका सेक्सुअल प्रोपोगेशन होता है प्लांट्स के अंदर वो किससे किया जाता है, सीड से या फिर लेयरिंग से या फिर ग्राफ्टिंग से या फिर कटिंग से। तो देखिए जो प्लांट्स के अंदर आपका सेक्सुअल प्रोपोगेशन होता है जनरली वो सीड से किया जाता है। ये लेयरिंग, ग्राफ्टिंग और कटिंग ये आपके तीनों क्या हैं, आपके आसेक्सुअल प्रोपोगेशन के मेथड हैं, ठीक है, तीनों आपके आसेक्सुअल प्रोपोगेशन के मेथड हैं। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर आपका होगा ऑप्शन ए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका megasporogenesis is a process of development of. Megasporogenesis क्या मतलब कि एक प्रोसेस होती है जिससे आपका मतलब बताना है आपका कौन सा जो है ऑर्गन प्लांट का डेवलप होता है या कौन सी स्टेज डेवलप होती है। तो देखिए इस इस स्टेज को जो मेगास्पोरोजेनेसिस है, माइक्रोस्पोरोजेनेसिस है, मेगागैमेटोजेनेसिस है, माइक्रोगैमेटोजेनेसिस है, इसको हम एक बार डिटेल में समझ लेते हैं, ठीक है जी। दिनेश मौर्य जी बिल्कुल राइट आंसर है आपका, ऑप्शन ए इसका बिल्कुल राइट आंसर है। हम अब क्या है ऑप्शन जो आपका क्वेश्चन नंबर टू है इसको एक बार डिटेल में डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। देखिए जब जनरली होता क्या है, जो प्लांट का एंथर होता है, प्लांट का एंथर होता है जनरली और इस तरह आपको नजर आता है, ठीक है, इस तरह आपका नजर आता है प्लांट का एंथर जो जिसको हम क्या कहते हैं मेल पार्ट कहते हैं, ठीक है, मेल पार्ट करते हैं। जब हम इसको कट करते हैं तो ये क्या है आपका, इसको फोर सैक जो है इसके आपको नजर आते हैं, फोर सैक आपको नजर आते हैं, जिनको हम क्या बोलते हैं एम, जिनको हम पोलन सैक कहते हैं, ठीक है, इनको हम क्या कहते हैं पोलन सैक इनको बोला जाता है। इसके अंदर ही क्या है, या इसको क्या कहा जाता है, इसके अलावा इसको माइक्रोस्पोरेंजिया भी बोला जाता है, ठीक है, माइक्रोस्पोरेंजिया भी इसको कहा जाता है। इसी के अंदर क्या है आपके पोलन मदर सेल प्रेजेंट होते हैं, इसी के अंदर क्या है आपके पोलन मदर सेल प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। इन पोलन मदर सेल के अंदर क्या है आपकी मियोसिस प्रोसेस होती है, ठीक है, मियोसिस फर्स्ट प्रोसेस होती है जिससे क्या है ये दो पोलन दो पोलन सेल इसके बन जाते हैं। ये अभी क्या है टू एन स्टेज में है, बाद में जाके क्या है ये हैप्लॉइड स्टेज में कन्वर्ट हो जाता है। मियोसिस फर्स्ट इसमें प्रोसेस होती है और ये क्या है एन नंबर में कन्वर्ट हो जाता है, टू सेल में कन्वर्ट हो जाता है। इसके बाद इसके अंदर होती है आपकी मियोसिस सेकंड स्टेज, ठीक है, मियोसिस सेकंड फेज होती है। उसके बाद ये क्या बन जाता है आपका फोर सेल बन जाते हैं। ये ये फोर के फोर क्या होते हैं आपके एन नंबर में होते हैं, जिसको हम इसको क्या कहते हैं टेट्राड स्टेज भी बोलते हैं, ठीक है, टेट्राड स्टेज भी बोलते हैं। तो आपका जो ये प्रोसेस है पोलन मदर सेल से, पोलन मदर सेल से आपका क्या बनना, स्पोर्स बनना, माइक्रोस्पोर्स बनना ही आपका क्या कहलाता है माइक्रोस्पोरोजेनेसिस कहलाता है, ठीक है, माइक्रोस्पोरोजेनेसिस कहलाता है।
Good evening sir, good evening जी, गुड इवनिंग भाई नारा जी, गुड इवनिंग। ठीक है, तो देखिए पोलन मदर सेल ही इसको का, इसको क्या कहते हैं हम, माइक्रोस्पोरोजेनेसिस कहते हैं। ये किसके अंदर होता है, आपका एंथर के अंदर होता है। इसके अलावा देखिए जो मेल फीमेल पार्ट होता है आपका, ठीक है, फीमेल पार्ट होता है प्लांट का, उसके अंदर जो है ये आपके यहाँ पर क्या है, ओव्यूल प्रेजेंट होता है, इसके अंदर ओव्यूल होता है। इसके अंदर क्या है आप जो है micro mega mother cell present होते हैं। ठीक है, मेगा मदर सेल प्रेजेंट होते हैं। उसके अंदर क्या है, मियोसिस फर्स्ट स्टेज होती है। ठीक है, मियोसिस फर्स्ट फेज जो होता है, इससे क्या होता है, जो मेगा मदर सेल है ये आपके दो सेल में कन्वर्ट हो जाता है, दो न्यूक्लियस में कन्वर्ट हो जाता है, और इसका जो हैप्लॉइड नंबर कितना है, एन नंबर का हो जाता है। और फिर इसके अंदर होता है आपका मियोसिस सेकंड फेज, जिससे क्या है इसके चार सेल कन्वर्ट हो जाते हैं, चार सेल इसके बनते हैं। ठीक है, इन चार सेल में से जो आपका है, इन चार सेल में से जो थ्री सेल हैं आपके डीजनरेट हो जाते हैं, ये थ्री सेल क्या है आपके ऊपर डीजनरेट हो जाते हैं और एक ही सेल जो है आपका बचता है। इसी प्रोसेस को क्या कहा जाता है, मेगास्पोरोजेनेसिस कहा जाता है। ठीक है, मतलब कि क्या है, जो मदर मेगा मदर सेल है, ठीक है, मेगा मदर सेल है, उससे आपका क्या बनना, ओव्यूल बनना ही क्या कहलाता है आपका मैक्रोस्पोरोजेनेसिस कहलाता है, मेगास्पोरोजेनेसिस कहलाता है। और एंथर से जो है पोलन मदर सेल से आपका जो है पोलन बनना क्या कहलाता है आपका माइक्रोस्पोरोजेनेसिस कहलाता है। ठीक है, तो देखिए क्वेश्चन में क्या क्या पूछा गया है, क्वेश्चन में पूछा गया है कि मेगास्पोरोजेनेसिस, ठीक है, मेगास्पोरोजेनेसिस क्या होता है, मेगास्पोरोजेनेसिस होता है आपका जो मत, मेगा मदर सेल होते हैं उनका किसके अंदर कन्वर्ट होना, ओव्यूल के अंदर कन्वर्ट होना क्या कहलाता है आपका मेगास्पोरोजेनेसिस कहलाता है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन सी जो है इसका राइट आंसर होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका माइक्रोस्पोरोजेनेसिस। मैंने अभी दोनों चीजें डिस्कस कर दी थी साथ में ही। माइक्रोस्पोरोजेनेसिस किसको कहा जाता है, पोलन मदर सेल होते हैं, उनके अंदर क्या है meiosis first stage, meiosis first stage होती है, जिससे क्या होता है आपके जो टू एन सेल होते हैं वो एन में कन्वर्ट हो जाते हैं, हैप्लोइड में कन्वर्ट हो जाते हैं और टू सेल बना लेते हैं। उसके अंदर फिर जाके क्या होता है आपका मियोसिस सेकंड फेज आती है, जिससे क्या है आपका टेट्रा स्टेज बन जाती है, उसी को क्या कहते हैं, उससे क्या होता है आपका पोलन का फॉर्मेशन होता है, इसी को क्या कहा जाता है, माइक्रोस्पोरोजेनेसिस कहा जाता है। इसको ही क्या कहा जाता है, माइक्रोस्पोरोजेनेसिस कहा जाता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका albuminous seed are having high amount of. जो आपके एल्बुमिनस सीड होते हैं उनके अंदर हाई अमाउंट में होता है एंडोस्पर्म, पेरिस्पर्म, एम्ब्रियो या फिर लीची। देखिए जो आपके अगर एंडोस्पर्म एल्बुमिनस सीड के बात अगर आपकी जो है एल्बुमिनस के बात पे बेस पे बात की जाए तो आपके जो है दो तरह के सीड होते हैं, एक होते हैं एल्बुमिनस, एक होते हैं नॉन एल्बुमिनस। एल्बुमिनस सीड वो सीड होते हैं जिनके अंदर क्या है एंडोस्पर्म प्रेजेंट होता है, जिनके अंदर क्या है एंडोस्पर्म प्रेजेंट होता है। और नॉन एल्बुमिनस सीड आपके वो सीड होते हैं जिनके अंदर क्या है एंडोस्पर्म प्रेजेंट नहीं होता। उसमें क्या है जो एंडोस्पर्म होता है वो जब जिस टाइम एम्ब्रियो का डेवलपमेंट होता है उस टाइम क्या है कंप्लीटली कंज्यूम हो चुका होता है और एंडोस्पर्म उसके अंदर नहीं रहता है, उनको हम कहते हैं नॉन एल्बुमिनस सीड। ठीक है, उनको कहा जाता है नॉन एल्बुमिनस सीड। तो देखिए इसमें क्या कहा गया है, albuminous seeds are having high amount of, तो इसका राइट आंसर क्या होगा, इसका राइट आंसर होगा आपका एंडोस्पर्म। एल्बुमिनस सीड के अंदर क्या है आपका एंडोस्पर्म प्रेजेंट होता है। नॉन एल्बुमिनस सीड है उनके अंदर एंडोस्पर्म प्रेजेंट नहीं होता है। जो एंडोस्पर्म होता है उसका यूज आपका एम्ब्रियो ग्रोथ के लिए, एम्ब्रियो के ग्रोथ के लिए, एम्ब्रियो के मैच्योरेशन के लिए यूज कर लिया जाता है। ठीक है, तो उसके अंदर क्या है आपका कोटिलोडोन्स प्रेजेंट होते हैं। जो आपके डाइकोट होते हैं जनरली उनके अंदर क्या है वो आपके नॉन एल्बुमिनस सीड होते हैं। ठीक है, डाइकोट सीड जो आपके हैं नॉन एल्बुमिनस सीड होते हैं, उनके अंदर एंडोस्पर्म प्रेजेंट नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है जो आपका available seed take dash colour during tetrazolium test. ठीक है, जो आपके वाइबल सीड होते हैं, ठीक है, अब viable seed seed takes dash colour during tetrazolium test. Option है आपके पास ब्लू, ठीक है, इसके अलावा नेक्स्ट ऑप्शन है आपके पास ऑप्शन बी आपके पास पिंक, ऑप्शन सी है आपके पास ग्रीन, ऑप्शन डी है आपके पास वॉयलेट। देखिए क्वेश्चन में क्या पूछा गया है कि जो टेट्राजोलियम सॉल्यूशन होता है, जो टेट्राजोलियम सॉल्यूशन आता है उसके अंदर जब सीड को डिप किया जाता है तो जो वाइबल सीड होते हैं आपके वो किस तरह का कलर डेवलप करते हैं। देखिए जो टेट्राजोलियम सॉल्यूशन होता है आपका जनरली क्या है, ये वाइबिलिटी टेस्ट करने के लिए यूज किया जाता है, जिसको हम टी जेड टेस्ट भी बोलते हैं। ये आपके एक साइंटिस्ट थे लैकोन, उन्होंने इसको डेवलप किया था। ठीक है, इसके अंदर जनरली क्या है आपका two three five two three five trizolium triphenyl tetrazolium chloride जो है यूज में लिया जाता है। ठीक है, ट्राइफिनाइल।
टेट्राजोलियम क्लोराइड जो है केमिकल इसके अंदर यूज किया जाता है, ठीक है। इसका जनरली जो है वन परसेंट या फिर ज़ीरो पॉइंट फाइव परसेंट का सॉल्यूशन बनाया जाता है वायबिलिटी टेस्ट करने के लिए। अब देखिए वन परसेंट का सॉल्यूशन कब बनाते हैं हम, वन परसेंट का सॉल्यूशन हम जब यूज करते हैं जब आपके सीड क्या होते हैं पूरे, मतलब कंप्लीट सीड यूज आप कंप्लीट सीड जो है आप यूज करते हो। अगर जीरो जो आप क्या कर किया है आपने सीड को बाइसेक्ट कर लिया है, सीड के दो टुकड़े कर लिए हैं, तो उस केस में क्या किया जाता है आपका ज़ीरो पॉइंट फाइव परसेंट का सॉल्यूशन बनाया जाता है। और जनरली इसका जो पीएच है सिक्स पॉइंट फाइव टू सेवन पॉइंट फाइव इसका पीएच रखा जाता है। और इस सॉल्यूशन को क्या है आप जो है अंधेरे में डार्क प्लेस में इसको कैप्ट करके रखा जाता है। इस सॉल्यूशन के अंदर क्या है सीड को जो जिस सीड की आपको टेस्टिंग करनी होती है उन सीड को डिप करते हैं। जनरली थ्री टू फोर आवर्स उसको है डार्क प्लेस में कैप्ट करके रख देते हैं। उसके बाद क्या होता है जैसे ही आप सीड इसके अंदर डालते हैं सीड क्या है इम्बाइब करता है। इम्बाइब करने के बाद क्या होता है उसके अंदर रेस्पिरेशन स्टार्ट हो जाता है। रेस्पिरेशन स्टार्ट होने से उसके अंदर क्या होता है डीहाइड्रोजिनेज, ठीक है, डीहाइड्रोजिनेज जो एंजाइम होता है वो क्या हो जाता है एक्टिव हो जाता है। डीहाइड्रोजिनेज एंजाइम क्या होता है प्रोड्यूस होने लगता है। अब ये जो डीहाइड्रोजिनेज एंजाइम है ये क्या है H पॉजिटिव आयन रिलीज करता है, ठीक है। ये जो डीहाइड्रोजिनेज एंजाइम है ये H पॉजिटिव आयन रिलीज करता है। ये H पॉजिटिव आयन क्या है आपके जो two three five triphenyl tetrazolium chloride है उसके साथ रिएक्ट करते हैं और रिएक्ट करने के बाद एक कंपाउंड बनाते हैं, कलर्ड कंपाउंड बनाते हैं जो कि आपका स्टेबल कंपाउंड होता है। उसको हम क्या कहते हैं फॉर्माजेन कहते हैं, ठीक है। उसको क्या कहा जाता है फॉर्माजेन कहा जाता है। और ये किस कलर का होता है ये आपका रेड या फिर पिंक कलर का होता है, रेड या फिर पिंक कलर का होता है। जनरली जितनी ज़्यादा इसकी डार्कनेस होती है, जितना ज़्यादा ये कलर डार्क होगा उतना ही ज़्यादा सीड क्या है आपका वाइबल माना जाता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, यहाँ पर रेड कलर तो देखो दिया हुआ नहीं है लेकिन पिंक कलर दिया हुआ है, तो इसका राइट आंसर जो होगा आपका ऑप्शन बी, ठीक है, ऑप्शन बी क्या होगा इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, आपको दो एक असर्शन दिया हुआ है और एक उसका रीजन दिया हुआ है, ठीक है। उसके बाद नीचे ऑप्शन दिए हुए हैं। तो देखिए असर्शन को पहले पढ़ते हैं। आपको असर्शन क्या दिया हुआ है, एपोमिक्टि एपोमिक्स या फिर apomixis are true to type in nature, ठीक है। इन्होंने कहा है कि जो एपोमिक्टिक सीड होते हैं या फिर एपोमिक्टिक जो प्रोजेनी होती है वो अपने क्या है ट्रू टू टाइप नेचर की होती है, मतलब पेरेंट्स के नेचर की होती है। तो ये बात तो देखिए बिल्कुल ठीक है क्योंकि एपोमिक्सिस आपका क्या है एपोमिक्सिस जनरली जो है मतलब कि सीड का एम्ब्रियो का इस तरह डेवलपमेंट का होना होता है कि development of embryo without fertilization क्या कहलाता है आपका, एपोमिक्सिस कहलाता है। और उस एपोमिक्सिस से, इस प्रोसेस से जो सीड डेवलप होता है उसको हम कहते हैं एपोमिक्टिक सीड कहते हैं, ठीक है। अब देखिए उन्होंने रीजन क्या दिया है, रीजन इन्होंने बोला है apomicts are formed through vegetative means, ठीक है। ये एपोमिक्टिक क्या है, वेजिटेटिव मीन्स से या वेजिटेटिव प्रोपोगेशन से डेवलप होते हैं। ये बात भी देखिए ठीक है, क्योंकि इसमें क्या है, किसी तरह का कोई फर्टिलाइजेशन वगैरह इन्वॉल्व नहीं होता है, मेल गैमेट फीमेल गैमेट का, मेल गैमेट का कोई रोल नहीं होता है। तो ये क्या है, एक हिसाब से वेजिटेटिव प्रोपोगेशन के अंदर ही काउंट होता है। तो देख लीजिए इस हिसाब से नीचे आपके ऑप्शन क्या दिए गए हैं, ऑप्शन आपके, ऑप्शन ए आपके पास है A and R, A and R are true, R is correct explanation of A. इन्होंने कहा है कि जो ए और आर है दोनों आपके करेक्ट हैं, और जो आर है, जो रीजन है वो ऑप्शन जो एक्सप्लेन असर्शन है आपका ए, उसको पूरी तरह से एक्सप्लेन कर रहा है। तो क्या है, ये बिल्कुल राइट बात है। ए और आर क्या है आपके दोनों ठीक है, और जो आर है वो ए को पूरी तरह से एक्सप्लेन कर रहा है। तो ये क्या है आपका, इसका राइट आंसर जो होगा ऑप्शन ए क्या होगा, इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है पॉलीएम्ब्रियोनी इज ड्यू टू। देखिए जो पॉलीएम्ब्रियोनी जनरली क्या है, पॉलीएम्ब्रियोनी आपका क्या कहा जाता है, अगर सिंपल लैंग्वेज में मैं कहूं तो एक ही सीड के अंदर क्या है, मोर देन वन एम्ब्रियो का प्रेजेंट होना आपका क्या कहलाता है, पॉलीएम्ब्रियोनी कहलाता है। मतलब कि एक ही सीड के अंदर क्या है, एक ही सीड के अंदर आपके एक से ज्यादा एम्ब्रियो प्रेजेंट है, तो हम उसको क्या कहते हैं, पॉलीएम्ब्रियोनी कहते हैं, ठीक है। तो देखिए पॉलीएम्ब्रियोनी किस वजह से होता है आपका, इसके अंदर ऑप्शन ए आपका न्यूसिलर एम्ब्रियोनी, या फिर development of more than one nucleus within the embryo sac, या फिर ऑप्शन सी आपका बोथ ए एंड बी, ठीक है। तो देखिए जो पॉलीएम्ब्रियोनी होती है सीड के अंदर जनरली क्या होता है, जो आपके न्यूसिलर सेल होते हैं, ठीक है, जो न्यूसिलर सेल होते हैं वो भी क्या करते हैं, कई बार डेवलप करके, न्यूसिलर सेल कई बार क्या करते हैं, डेवलप करके एम्ब्रियो के अंदर कन्वर्ट हो जाते हैं। तो ऑप्शन ए क्या है आपका बिल्कुल ठीक है कि जो पॉली एम्ब्रियोनी है आपकी न्यूसेलर एम्ब्रियोनी की वजह से भी हो सकती है, या फिर कई बार क्या होता है development of more than one nucleus within the embryo sac, जो एम्ब्रियो सैक होता है उसके अंदर जो न्यूक्लियस सेल होता है वो क्या करता है, कई बार मल्टीप्लाई करता है और क्या बना लेता है, एक से ज्यादा न्यूक्लियस सेल बना लेता है, ठीक है, एक से ज्यादा न्यूक्लियस सेल बना लेता है। उस केस में क्या होता है, आपके एम्ब्रियो का जो नंबर ऑफ एम्ब्रियो है वो आपके इंक्रीज हो जाते हैं। तो सेकंड ऑप्शन भी आपका ठीक है। तो इस हिसाब से आपका राइट आंसर क्या होगा, आपका ऑप्शन सी जो बोथ ए एंड बी क्या होगा आपका राइट होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका पपाया इज प्रोपेगेटेड थ्रू, ठीक है, पपाया का प्रोपेगेशन जनरली किससे होता है ये बताना है आपको, स्टेम कटिंग से, लीफ कटिंग से, एयर लेयरिंग से या फिर सीड से, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर जो ऑप्शन दिया हुआ है आपके, इस ऑप्शन के हिसाब से जो आपका राइट आंसर है वो सीड होगा। पपाया का जो प्रोपेगेशन है जनरली किससे किया जाता है आपका सीड से किया जाता है, लेकिन आजकल क्या है माइक्रो प्रोपेगेशन या टिश्यू कल्चर टेक्निक भी जो है पपाया के प्रोपेगेशन के लिए यूज में ली जा रही है। लेकिन यहाँ पर क्या है आपका ऑप्शन सी, ऑप्शन डी जो है राइट आंसर है, सीड से प्रोपेगेशन किया जाता है। इसके अलावा देखिए कुछ फ्रूट्स और हैं जिनका आपका सीड से प्रोपेगेशन किया जाता है। फालसा हो गया, ठीक है, इसका किससे सीड से प्रोपेगेशन होता है। जामुन आपकी होगी, इसका किससे सीड से प्रोपेगेशन होता है। एरिका नट हो गया, इसका भी किससे सीड से प्रोपेगेशन होता है। इसके अलावा जो है कोकोआ या फिर कॉफ़ी जो होगी उसका भी प्रोपेगेशन किससे है, सीड से होता है, ठीक है। इन सारे जो है ये प्लांटेशन और जो फ्रूट्स हैं आपके, इनका क्या है सीड से ही प्रोपेगेशन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका which is the correct order in respect of seed germination. ये काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, ध्यान से इसको पढ़िए आप लोग। देखिए पहला जो पॉइंट क्या बोला है इन्होंने, इंक्रीज इन सेल मेटाबॉलिज्म। दूसरा आपके पास है embryo resume growth, resume active growth. तीसरा आपके पास रप्चरिंग ऑफ सीड ग्रोथ। चौथा है आपके पास सीडलिंग इमरजेंस, ठीक है। ये आपके पास चार पॉइंट दिए हुए हैं और क्वेश्चन में क्या बोला गया है, जब आप सीड को जर्मिनेशन के लिए लगाते हैं तो उसमें से मतलब ये चारों प्रोसेस क्या है आपके, मतलब कि चारों प्रोसेस जो है उस टाइम होते हैं। आपको क्या करना है, इन चारों प्रोसेस को एक प्रॉपर ऑर्डर में अरेंज करना है, ठीक है, एक प्रॉपर ऑर्डर में अरेंज करना है। तो देखिए जब आप सीड की सोइंग करते हैं फील्ड के अंदर तो जो सबसे पहला प्रोसेस आपका होता है होता है इम्बाइबेशन, ठीक है। इम्बाइबेशन क्या है आपका फर्स्ट स्टेज होती है जिसमें क्या होता है जो आपका सीड है वो जो सोयल के अंदर जो मॉइस्चर होता है उसको अपटेक करता है और उसको एब्जॉर्ब करता है। अब जैसे ही वो मॉइस्चर को एब्जॉर्ब करता है उसके बाद क्या होता है, जो सीड के अंदर जो एंजाइम्स होते हैं, ठीक है, वो एक्टिव हो जाते हैं, रेस्पिरेशन उसके अंदर स्टार्ट हो जाता है क्योंकि उसको प्रॉपर मॉइस्चर मिल जाता है। उससे पहले क्या है वो आपका इनएक्टिव स्टेज में होता है। एक्टिव स्टेज होने के बाद उसके अंदर क्या है मेटाबॉलिक एक्टिविटी होना स्टार्ट हो जाती है, आरएनए डीएनए का सिंथेसिस स्टार्ट हो जाता है। उसके बाद जो आपके कॉम्प्लेक्स कंपाउंड होते हैं जैसे कि स्टार्च हो गया, फैट हो गया, प्रोटीन हो गया, इनका डीकम्पोजिशन होना स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। डीकम्पोजिशन स्टार्ट होने के बाद फिर क्या होता है, ये सिंपल फॉर्म में कन्वर्ट होते हैं। सिंपल फॉर्म में कन्वर्ट होने के बाद जो है आपकी जो एम्ब्रियोनिक एक्सिस होती है उसके थ्रू जो है ये एम्ब्रियो तक पहुंचाए जाते हैं। एम्ब्रियो तक जब ये एनर्जी पहुंचाई जाती है, ये फूड पहुंचाया जाता है, तो एम्ब्रियो आपका क्या है वो आपका ग्रोथ करता है, उसके अंदर सेल डिवीजन स्टार्ट होती है, डेवलपमेंट स्टार्ट होती है। डेवलपमेंट स्टार्ट होने के बाद क्या होता है, जैसे एम्ब्रियो अब क्या करेगा, वहां सीड से बाहर निकलने की कोशिश करेगा।
जब आपका एम्ब्रियो जो है सीड से बाहर निकलेगा तो उसके लिए क्या करेगा, उसको सीड कोट को रप्चर करना पड़ेगा। सीड कोट को रप्चर करने के बाद क्या है, आपकी रेडिकल निकलेगी, उसके बाद आपका प्लूमोल निकलेगा। इस तरह से क्या होगा, आपका सीड इमरजेंस होगा। जब रेडिकल निकलती है या प्लूमोल निकलता है उसको हम कहते हैं सीडलिंग इमरजेंस, उसको बोला जाता है। तो मैंने सारा प्रोसेस आपको समझा दिया, अब इसको प्रॉपर तरीके से अरेंज कीजिए। देखिए सबसे पहले आपका इसके अंदर क्या होगा, इंक्रीज इन सेल मेटाबॉलिज्म, ठीक है। जो सेल का मेटाबॉलिज्म है वो क्या होगा, इंक्रीज होगा। यहाँ पर एम्बाइबेशन का कोई प्रोसेस दिया हुआ नहीं है, तो एम्बाइबेशन के जस्ट बाद क्या होगा, आपका मेटाबॉलिज्म इंक्रीज होगा। उसके बाद क्या होगा, एम्ब्रियो रिज्यूम एक्टिव ग्रोथ, ठीक है। जो एम्ब्रियो होगा वो आपका क्या कर देगा, एक्टिव हो जाएगा, वो क्या करेगा, ग्रोथ करना स्टार्ट करेगा। उसके बाद क्या होगा, वो सीड कोट की रप्चरिंग करेगा, ठीक है। रप्चरिंग करने के बाद क्या होगा, सीड का जर्मिनेशन स्टार्ट होगा और जर्मिनेशन को फिर क्या, जब रेडिकल निकलेगी उसको आप क्या कहेंगे, सीडलिंग इमरजेंस बोलेंगे। तो इस हिसाब से जो आपकी इसकी करेक्ट सीक्वेंस क्या होगी, ऑप्शन ए वन टू थ्री फोर क्या होगी, इसकी करेक्ट सीक्वेंस होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन जो है आपका bryophyllum and sansevieria are propagated by, ठीक है। ब्रायोफाइलम का तो आप जब सेवंथ सेवंथ सॉरी एट्थ क्लास में जब थे आप, तब आपने एनसीईआरटी जो बुक है साइंस की उसमें भी देखा होगा ब्रायोफाइलम का, वहां से आप पढ़ते आ रहे हैं कि इसका प्रोपेगेशन किस तरह से होता है, ठीक है। इसके अलावा देखिए सेंसीवेरिया, सेंसीवेरिया का मैं बता देता हूँ, सेंसीवेरिया क्या है, इसको हम जनरली क्या बोलते हैं, स्नैक प्लांट भी बोलते हैं, ठीक है। इसको क्या कहा जाता है, स्नैक प्लांट भी कहा जाता है। आपको बताना है इसका प्रोपेगेशन किस तरह से होता है। अगर आपको ब्रायोफाइलम का पता है तो सेंसीवेरिया का भी पता होगा। ऑप्शन आपके पास है लीफ कटिंग, दूसरा ऑप्शन पास है आपके पास रूट कटिंग, तीसरा ऑप्शन है आपके पास स्लिप, या चौथा ऑप्शन है आपके पास हर्बेसियस कटिंग, ठीक है। तो देखिए बिल्कुल राइट आंसर है दिनेश मौर्य जी, आपने बिल्कुल राइट आंसर दिया है। इसका ऑप्शन ए क्या है, बिल्कुल राइट आंसर है। लीफ कटिंग से क्या होता है, ब्रायोफाइलम और सेंसीवेरिया से इसका प्रोपोगेशन होता है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए ब्रायोफाइलम का आपने प्लांट देखा होगा, उसके लीफ के ऊपर ही क्या है, छोटे छोटे से जो है प्लांट निकले रहते हैं। जब बाद में वो लीफ जो आपकी जमीन पे गिर जाती है उसी से क्या आपके नए प्लांट बनते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, the healing of graft union takes place in which of the following order. ये भी है आपका एक ऑर्डर वाला ही क्वेश्चन है। इन जो चारों ऑप्शन है आपको इनको क्या करना है, एक प्रॉपर सीक्वेंस में आपको अरेंज करना है। एक प्रॉपर सीक्वेंस में क्या है आपको अरेंज करना है। देखिए आपके पास जो पहला क्या बोला गया है, प्रोडक्शन ऑफ कैलस, ठीक है। उसके बाद आपका बोला गया है intermingling and interlocking of parenchyma cells of both graft components.
उसके बाद जो है differentiation of certain parenchyma cells of callus into new cambium cells. उसके बाद आपका होता है production of new vascular tissue. अब देखिए इन्होंने क्या बोला है, जब आप क्या करते हैं ग्राफ्टिंग करते हैं, जिस टाइम आपकी ग्राफ्टिंग की जाती है उस टाइम क्या किया जाता है, स्टॉक और सियोन को आपस में जोड़ा जाता है, ठीक है, उनको क्या है पन्नी से बांध दिया जाता है, किसी थ्रेड से उनको टाइट कर दिया जाता है। उसके बाद क्या है उसके अंदर प्रोसेस स्टार्ट होती है। फिर एक टाइम आपका ऐसा आता है कि वो क्या है आपस में एक दूसरे से जुड़ जाते हैं, ठीक है, एक दूसरे से जुड़ जाते हैं। तो सबसे पहले क्या होता है उस टाइम आपका जो है जो सेल सबसे पहले क्या करते हैं कैलस फॉर्म में, कैलस फॉर्म में क्या होता है उनका डेवलपमेंट स्टार्ट होता है। कैलस आपका क्या होता है, कैलस आपका होता है मतलब कि एक हिसाब से ग्रुप ऑफ सेल होता है जो कि आपका कैसा अनडिफरेंशिएटेड होता है, ठीक है, मतलब कि आप उसको डिफरेंशिएट नहीं कर कर सकते कि ये इसकी लीफ है, ये इसकी स्टेम है, ये इसकी क्या है रूट है, आप इस तरह उसको डिफरेंशिएट नहीं कर सकते। तो कैलस क्या होता है आपका मास ऑफ सेल होता है, या बोल सकते हैं हम अनडिफरेंशिएटेड मास ऑफ सेल होता है। तो कैलस बनने के बाद क्या है उसके अंदर जब कैलस बन जाता है उसके बाद क्या होता है वो आपस में जुड़ना स्टार्ट होते हैं, उनके अंदर अटैचमेंट स्टार्ट होती है, इंटरमिंगलिंग स्टार्ट होती है, intermingling and interlocking of parenchyma cells of both graft component, ये प्रोसेस उसके अंदर स्टार्ट होता है। ये स्टार्ट होने के बाद क्या होता है आपका उनके अंदर डिफरेंशिएशन स्टार्ट होता है, मतलब कि अनडिफरेंशिएटेड अनडिफरेंशिएटेड स्टेज से क्या है वो डिफरेंशिएटेड स्टेज में आते हैं, मतलब कि उनका जो है जो प्रॉपर पार्ट उनके डेवलप होना स्टार्ट हो जाते हैं और नजर आने लगते हैं। उसके बाद क्या है आपका फाइनली जो है वेस्कुलर टिश्यू फॉर्म्ड होते हैं, ठीक है, वेस्कुलर टिश्यू फॉर्म्ड होते हैं जिसमें जनरली आपका जो जाइलम और फ्लोएम होती है वो इसके अंदर ही आते हैं, ठीक है, वेस्कुलर टिश्यू से ही मिलके क्या है आपकी जाइलम और फ्लोएम बनी होती है। तो इस हिसाब से इसका राइट आंसर क्या होगा आपका ऑप्शन ए क्या होगा इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। सबसे पहले आपका कैलस फॉर्मेशन होगा, उसके बाद उनके अंदर इंटरमिंगलिंग स्टार्ट होगी, उसके बाद उसके अंदर क्या होगा डिफरेंशिएशन स्टार्ट होगा, और उसके बाद आपका क्या स्टार्ट होगा उसके अंदर वेस्कुलर टिश्यू का डेवलपमेंट स्टार्ट होगा। तो ऑप्शन के ए क्या है इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका the age of root stock in epicotyl grafting is, ठीक है, जो आपकी एपिकोटाइल ग्राफ्टिंग होती है उसके अंदर आपको एज बतानी है कि उसकी एपिकोटाइल की एज कितनी लेते हैं, रूट स्टॉक की एज कितनी लेते हैं, ठीक है। तो देखिए एपिकोटाइल होता है ये क्या है आपका रिसेंट मेथड है ग्राफ्टिंग का, रिसेंटली अभी ये डेवलप किया गया है। जनरली जो है आपको इसको किसके अंदर, मैंगो के अंदर जनरली क्या है इसको यूज में लिया जाता है। इस एपिकोटाइल ग्राफ्टिंग को हम क्या स्टोन ग्राफ्टिंग भी कहते हैं, ठीक है। एपिकोटाइल ग्राफ्टिंग को हम स्टोन ग्राफ्टिंग भी बोलते हैं। इसके अंदर जो जनरली है सिक्स मंथ जो ओल्ड आपकी रूट स्टॉक होती है उसको हम लेते हैं, ठीक है। सिक्स मंथ ओल्ड जो रूट स्टॉक है उसको इसके अंदर लिया जाता है।
सॉरी सिक्स मंथ नहीं फिफ्टीन डेज, ठीक है, फिफ्टीन डेज जो आपकी रूट लेंथ होती है उसको इसके अंदर क्या है यूज में लिया जाता है, ठीक है। जैसे जो आपके मैंगो सीड होते हैं उनको क्या है पॉली बैग के अंदर ट्रांसप्लांट किया जाता है। ट्रांसप्लांट करने के बाद जब वो 15 डेज के हो जाते हैं तो उसके ऊपर उसके ऊपर क्या है उसकी ग्राफ्टिंग कर दी जाती है। इसी को क्या कहा जाता है आपका एपिकोटाइल ग्राफ्टिंग या स्टोन ग्राफ्टिंग कहा जाता है। तो इसके अंदर जो जनरली आपका 15 डेज के अंदर जो है रूट स्टॉक यूज में ली जाती है। ये क्या है आपका एक काफ़ी चीपेस्ट और रैपिड रैपिड मेथड है ग्राफ्टिंग का, ठीक है। ये जनरली जो है मैंगो के अंदर यूज में लिया जाता है। इसके अलावा नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन है आपका green budding is commercially practised in, ठीक है। जो आपकी ग्रीन बडिंग है ये भी क्या है एक प्रोपेगेशन का मेथड है। आपको बताना है ये किसके अंदर यूज किया जाता है, मैंगो के अंदर, रबर प्लांट के अंदर या गुआवा के अंदर या सपोता के अंदर। देखिए जो ग्रीन बडिंग होती है इससे पहले क्या थी, एक बडिंग यूज की जाती थी जिसको कहा जाता था ब्राउन बडिंग, ठीक है, जिसको क्या कहा जाता था ब्राउन बडिंग कहा जाता था। अब इसको ग्रीन बडिंग क्यों कहा जाता है और ब्राउन बडिंग क्यों कहा जाता है ये भी मैं अभी आपको बताता हूँ। ब्राउन बडिंग के अंदर जो जनरली है नाइन मंथ, ठीक है, नाइन मंथ ओल्ड जो रूट स्टॉक होती थी उसको हम लेते थे। इसको ब्राउन बडिंग इसीलिए कहा जाता है क्योंकि आफ्टर नाइन मंथ जो प्लांट होता था उसकी जो कैम्बियम होती थी वो कैसी कलर की हो जाती थी आपकी ब्राउन कलर की हो जाती थी। जब आपकी उसकी ब्राउन कलर की कैम्बियम हो जाती थी मतलब उसको क्या है आप ग्राफ्टिंग के लिए यूज कर लेते थे। तो जनरली जो है ये पहले रबर प्लांट के अंदर यूज की जाती थी, ठीक है। तो ब्राउन ग्राफ्टिंग से बाद में इसको और डेवलप किया गया और फिर ग्रीन ग्राफ्टिंग के ग्रीन बडिंग के अंदर क्या है इसको कन्वर्ट की कर दिया गया, जिसमें जनरली इसके जो टू से एट मंथ, ठीक है, टू से एट मंथ जो आपकी रूट स्टॉक होती है उसको जनरली यूज करते हैं। और इसके ऊपर जो है six to eight month, six to eight week जो सियोन ओल्ड होती है, ठीक है, six to eight week old scion जो है उसको यूज करते हैं इसके ऊपर ग्राफ्टिंग के लिए। रूट स्टॉक आपके कितने मंथ ओल्ड लेते हैं, six to to eight month जो है रूट स्टॉक को लेते हैं, ओल्ड रूट स्टॉक को लेते हैं। इसके अलावा जो सियोन है आपकी वो six to eight week old जो है वो रूट स्टॉक ली जाती है, ठीक है। तो देखिए इसका राइट आंसर जो आपका होगा रबर प्लांट होगा, ठीक है, जो ऑप्शन बी है वो इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका ट्यूनिकेट बल्ब, ठीक है, आपको क्या करना है इनको मैच करना है, ठीक है। ट्यूनिकेट बल्ब स्वीट पोटैटो दिया हुआ है, नॉन ट्यूनिकेट का आपका ऑनियन दिया हुआ है, स्टेम ट्यूबर का आपका लिली दिया है, रूट ट्यूबर का आपका पोटैटो दिया है। मैच करने के बाद आपको यहाँ नीचे आंसर दिए हुए हैं, उनको बताना है। तो देखिए मैं बता देता हूँ आपको ट्यूनिकेट बल्ब या नॉन ट्यूनिकेट बल्ब किनको कहा जाता है। ट्यूनिकेट बल्ब उनको कहा जाता है जिनके अंदर क्या है, लेयर, थिन लेयर प्रेजेंट होती है। जैसे आपका क्या है, अनियन होता है, ठीक है, वैसे मैंने आंसर भी आपको बोल दिया है। ये क्या है, आपका बल्ब होता है, इसके अंदर क्या है, थिन ऐसे स्केल्स प्रेजेंट होते हैं, थिन लेयर प्रेजेंट होती है। जैसे अनियन को आप खोलते हो, एक लेयर निकलती है, दो लेयर निकलती है, तीन लेयर निकलती है। तो इस तरह क्या है, थिन स्केल लाइक जो है लेयर प्रेजेंट होती है, उनको हम क्या कहते हैं, ट्यूनिकेट बल्ब कहते हैं। जनरली ये किस लिए हेल्प करते हैं, ये क्या है, जो बल्ब होता है उसको ड्राई नहीं होने देते, उसको ड्राई होने से प्रोटेक्ट करते हैं कि एक लेयर ड्राई होगी तो अंदर वाला क्या है, सेफ है, अंदर वाला फिर ड्राई हो गया, फिर उससे अंदर वाली लेयर क्या है आपकी, सेफ है। तो ये क्या है, ड्राई होने से जो है प्रोटेक्ट करते हैं। तो आपका जो ऑप्शन, जो ट्यूनिकेट बल्ब है वो किसका आएगा, आपका अनियन का आएगा। इसके अलावा देखिए non tunicate bulb, non tunicate bulb आपके वो होते हैं जिसके अंदर क्या है, लेयर प्रेजेंट नहीं होती। तो जनरली आपके जो लिली होती है उसके जो बल्ब होते हैं वो कैसे होते हैं, नॉन ट्यूनिकेट होते हैं। इसके अलावा देखिए स्टेम ट्यूबर किसको कहा जाता है, स्टेम ट्यूबर तो सभी को पता होगा, पोटैटो को क्या है, स्टेम ट्यूबर बोला जाता है, क्योंकि ये क्या है, स्टेम की जब स्टेम का डेवलपमेंट होता है तो पोटैटो पोटैटो किससे डेवलप होता है आपका, स्टेम के ग्रोथ से, स्टेम के डेवलपमेंट से आता है, ठीक है। उसके अलावा देखिए जो आपका स्वीट पोटैटो है, स्वीट पोटैटो किससे डेवलप होता है, आपका रूट से डेवलप होता है। इसके अकॉर्डिंग देख लीजिए इसका राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन ए का जो है आपका, ए का है सेकंड, ठीक है, और बी का आपका है थर्ड। तो इस हिसाब से देख लीजिए ये क्या है, ऑप्शन बी आपका राइट आंसर होगा। ओके स्टूडेंट, क्लियर है बात, ऑप्शन बी क्या होगा आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, in which of the underground stem structure the main axis of the plant grows horizontally. ठीक है, आपको क्या बतानी है कि जैसे ये क्या है आपका सॉइल सरफेस है ये, इसके नीचे क्या है, स्टेम है, ठीक है, रूट है। अब इसको आपको इन्होंने कहा है कि हॉरिजेंटली क्या है उसका डेवलपमेंट हो रहा है और उससे क्या हो रहा है फिर आपके प्लांट निकल रहे हैं। इस तरह से क्या है सॉइल के अंदर उसका डेवलपमेंट हो रहा है, तो उसको क्या कहा जाता है, उसको वो कौन सा पार्ट आपका ट्यूबर है, कॉर्म है, या फिर राइजोम है, या फिर बल्ब है, ठीक है। तो देखिए जो इसका जनरली क्या है, इसका राइट आंसर जो है राइजोम, ठीक है। जो आपकी राइजोम होती है वो क्या है आपकी हॉरिजेंटली डेवलप करती है, हॉरिजेंटली उसके अंदर डेवलपमेंट होता है और उससे फिर क्या है आपका सीड जो प्लांट है, न्यू प्लांट का जर्मी, न्यू प्लांट की ग्रोथ होती है, न्यू प्लांट डेवलप होता है उससे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका cryo preservation is done with use of, ठीक है, क्रायो प्रिजर्वेशन के, के लिए किसका यूज किया जाता है, यहाँ पर ऑप्शन ए में दिया गया है N two gas at 196 degree Celsius. Option B है जो आपका उसमें दिया हुआ है आपको N two gas at 196 degree Celsius, option C आपके पास है H two gas S minus one ninety six degree Celsius, option D आपके पास H two gas S at minus one ninety six degree Celsius. तो देखिए इस क्वेश्चन के अंदर ही डिफेक्ट है, ये दोनों ऑप्शन तो आपके सेम दे दिए और ये दोनों ऑप्शन ही क्या आपके गलत हैं। इसके अलावा जो ऑप्शन ए और ऑप्शन बी आपका दिया हुआ है उसके अंदर भी उन्होंने N2 gas तो बोला हुआ है, टेम्परेचर भी 196 डिग्री बोला हुआ है, लेकिन क्या है ये टेम्परेचर जो है माइनस वन नाइन्टी सिक्स डिग्री सेल्सियस आपका होता है, ठीक है। तो जो क्रायो प्रिजर्वेशन है उसमें जनरली आपकी जो है N2 gas liquid nitrogen gas use की जाती है, जिसका टेम्परेचर माइनस वन नाइन्टी degree Celsius लिया जाता है। ऐसा ऑप्शन आपका क्वेश्चन में कोई है नहीं है, तो ये आपका ऑप्शन जो ये क्वेश्चन क्या है आपका गलत है, ठीक है। इसके अलावा देखिए जो सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है, solid carbon dioxide minus one eighty degree Celsius, ठीक है, ये भी क्या है आपकी क्रायो प्रिजर्वेशन के लिए ली जाती है। ध्यान रखना मैं बोल रहा हूँ लिक्विड नाइट्रोजन और सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड बोल रहा हूँ। आपके जो प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर था उसमें क्या है एक स्टेटमेंट वाइज क्वेश्चन आया हुआ था, इस सब्जेक्ट का नहीं था, इस कोर्स मतलब कि इस पोस्ट का नहीं था, किसी और पोस्ट का था, हॉर्टिकल्चर का ही पेपर था। उसके अंदर क्या है आपका सेंटेंस में दिया हुआ था कि जो आप जो लिक्विड नाइट्रोजन क्रायो प्रिजर्वेशन के लिए जो है लिक्विड CO2 use में ली जाती है, ठीक है, लेकिन लिक्विड CO2 नहीं लेते, ड्राई CO2 लेते हैं। तो वो स्टेटमेंट क्या थी आपकी रॉन्ग थी। तो ध्यान से सुन लीजिएगा मैं क्या बोल रहा हूँ, ड्राई CO2 बोल रहा हूँ और लिक्विड नाइट्रोजन गैस बोल रहा हूँ, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन है the energy carbon source in micro propagation media, ठीक है। जो आप टिश्यू कल्चर जब टिश्यू कल्चर करते हैं उस टाइम आप मीडिया का यूज करते हैं, ठीक है, डिफरेंट मीडिया यूज होती हैं आपकी, अगार अगार मीडिया होगी, ठीक है, एमएस मीडिया होगी, इस तरह की डिफरेंट मीडिया आपकी जो है यूज में ली जाती हैं, ठीक है, डिफरेंट मीडिया आपकी यूज में ली जाती है। तो आपको बताना है उस टाइम जो है कार्बन का सोर्स, कार्बन के सोर्स के लिए उसमें कौन सा जो है कंपोनेंट यूज किया जाता है। आपका जो ऑप्शन ए है अगार अगार, ऑप्शन बी आपका सुक्रोज, ऑप्शन सी आपका साइट्रिक एसिड, ऑप्शन डी आपका चारकोल। फटाफट बताइए इसका आंसर, कमेंट कीजिए भाई स्टूडेंट। वीडियो अगर पसंद आ रही हो तो इसे लाइक कर दें, कमेंट कर दें और शेयर कर दें अपने दोस्तों के साथ भाई सभी लोग। तो देखिए the energy carbon source के लिए जो आपकी मीडिया होती है, जो अगार अगार मीडिया होगी या एमएस मीडिया होगी, उसके अंदर जनरली जो है कार्बन सोर्स के लिए सुक्रोज यूज में लिया जाता है, ठीक है। किसको यूज में लेते हैं? सुक्रोज को यूज में लेते हैं। इसके अलावा जो एक्टिवेटेड चारकोल है ये भी आपका मीडिया के अंदर यूज किया जाता है, लेकिन जो एक्टिवेटेड चारकोल है ये किसके लिए यूज किया जाता है? ये क्या है आपका एड्जॉर्प्शन का काम करता है। आपने देखा होगा कि जैसे टीवी वगैरह में ऐड भी आता रहता है कि जो फेस वॉश होते हैं एक्टिवेटेड चारकोल उनके अंदर प्रेजेंट होता है। तो एक्टिवेटेड चारकोल क्या करता है, ये जो डर्ट होता है या फिर जो इम्प्योरिटी होता है उसको क्या करता है, एब्जॉर्ब कर लेता है, उसको क्या करता है, एब्जॉर्ब करता है। तो इस चारकोल का जो मीडिया के अंदर काम है, इसका भी सेम यही काम है कि जिस टाइम क्या है, जैसे मीडिया होती है आपकी अगार अगार मीडिया होगी, एमएस मीडिया होगी, उस टाइम जब आपके जो है टिश्यू, जब टिश्यू क्या करते हैं, सेल को जब आप उसके अंदर कल्चर करते हो तो उनके अंदर डिवीजन, सेल डिवीजन स्टार्ट होती है, टिश्यू से सेल बनते हैं। तो उस टाइम क्या होते हैं, वो कई केमिकल्स ऐसे रिलीज करते हैं जो कि क्या होते हैं, हार्मफुल होते हैं और उसके मीडिया के ग्रोथ के लिए क्या करते हैं, हार्मफुल होते हैं। तो ये एक्टिवेटेड चारकोल क्या करता है, उन कंपाउंड को, उन हार्मफुल कंपाउंड को क्या कर लेता है, उन इम्प्योरिटीज को क्या कर लेता है, एब्जॉर्ब कर लेता है। तो एक्टिवेटेड चारकोल का क्यों यूज होता है मैंने बता दिया। और कार्बन सोर्स के लिए हम किसका, सुक्रोज का यूज करते हैं। अगार अगार इसका आंसर नहीं आएगा, क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िए। क्वेश्चन में पूछा गया है कार्बन का सोर्स पूछा गया है, ना कि मीडिया पूछी गई है। तो अगार अगार तो खुद ही एक मीडिया है, ठीक है, तो अगार अगार इसके अंदर नहीं आएगा। साइट्रिक एसिड तो <clears throat> कोई सवाल ही नहीं हो सकता। उसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, pineapple can be propagated by. Pineapple को हम किससे प्रोपेगेट कर सकते हैं, इसका आप कमेंट कीजिए आंसर। देखिए जो पाइनएप्पल आपका होता है, आपने पाइनएप्पल का प्लांट देखा होगा, ठीक है, ये आपका सॉइल सरफेस है, नीचे उसकी रूट्स होते हैं, उसके बाद ये क्या है उसका स्टेम होता है, और यहाँ पर क्या है पाइनएप्पल का डेवलपमेंट होता है। उसके बाद फिर से उसका क्या है, यहाँ पर ग्रीन लीव्स आपको नजर आती होती होंगी, ठीक है। तो देखिए जो यहाँ पर जो इसकी जो टॉप पे पाइनएप्पल मार्केट में आपने प्लांट नहीं देखा होगा तो मार्केट में पाइनएप्पल तो देखा ही होगा, दुकानों के ऊपर रखा रहता है, उनके ऊपर जो टॉप ये ग्रीन लीव्स प्रेजेंट होती हैं, इनका भी जनरली क्या है, प्रोपेगेशन के लिए फार्मर्स यूज करते हैं, ठीक है, इनका भी जनरली प्रोपेगेशन के लिए फार्मर्स यूज करते हैं। तो उसको क्या कहते हैं, इसको क्राउन कहते हैं, ठीक है। ताज की तरह होता है ना, जैसे सर पे ताज होता है वैसे ही होता है ना, पाइनएप्पल के ऊपर भी ताज होता है। तो ये क्या है, इसको क्या कहा जाता है, क्राउन कहा जाता है। मतलब कि क्या है, पाइनएप्पल का जो प्रोपेगेशन है आप क्राउन से भी कर सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा देखिए इस पाइनएप्पल के जस्ट नीचे क्या है, यहाँ पर बहुत सारी बड निकली होती हैं, ठीक है, बहुत सारी क्या है बड निकली होती हैं, जिनको जनरली हम क्या बोलते हैं, स्लिप्स बोलते हैं। उनको हम क्या बोलते हैं, स्लिप्स बोलते हैं। इन स्लिप्स से भी क्या है, पाइनएप्पल का प्रोपेगेशन होता है। जो प्लांट के ऊपर जहां पाइनएप्पल लगा होता है, जस्ट उसके नीचे क्या है, काफी सारी बड निकली होती हैं, ब्रांचेस निकली होती हैं, जिनको हम क्या कहते हैं, स्लिप कहते हैं। उन स्लिप का भी है प्रोपोगेशन के लिए यूज किया जाता है, तो उसको हम क्या कहते हैं, स्लिप कहते हैं। तो आपका बी भी ठीक है, सी भी ठीक है। इसके अलावा देखिए सकर्स, ठीक है, सकर्स क्या है, जब जो रूट होती है, रूट के यहाँ से क्या है आपके रूट के यहाँ से जो प्लांट निकले होते हैं उनको सकर्स कहा जाता है, और इन सकर्स का भी यूज क्या है, प्रोपोगेशन के लिए यूज किया जाता है। तो इसका राइट आंसर आपका होगा ऑप्शन डी, ठीक है। सकर्स भी यूज में लिए जाते हैं, स्लिप्स भी यूज में ली जाती हैं, क्राउन भी यूज में लिए जाते हैं, ठीक है। तो इसका राइट आंसर होगा आपका ऑल ऑफ दीज, इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट जो है Dogris is the root stock of, जो डॉगरीज है ये किसकी रूट स्टॉक है आपको ये बताना है, ठीक है। डॉगरीज किसकी रूट स्टॉक है आपको ये बताना है। तो देखिए जो डॉगरीज है आपकी ये ग्रेप वाइन, ठीक है, जो आपकी अंगूर की रूट स्टॉक है, ठीक है। ये जनरली क्या है आपकी, एक तो ड्रोट और सैलिनिटी टॉलरेंट रूट है, ठीक है, drought and salinity tolerant root है ये, ठीक है, रूट स्टॉक है, ओके। तो इसका राइट आंसर क्या होगा आपका, ऑप्शन ए है जो इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, virus free planting material can be produced through. बहुत ही इजी क्वेश्चन है, आपको बताना है कि जो वायरस फ्री प्लांट है वो कौन से कल्चर से डेवलप कर सकते हैं आप। मुझे नहीं लगता इससे इजी क्वेश्चन आपके लिए कोई होगा, ठीक है। तो देखिए पहला ऑप्शन आपके पास क्या है, एंथर कल्चर। एंथर कल्चर में जनरली क्या है, एंथर, इतना मैं इनके सबके बारे में डिस्कस कर लेता हूं, आप आंसर कमेंट कीजिए इसका फटाफट। देखिए एंथर कल्चर क्या होता है, एंथर कल्चर के अंदर जनरली हम क्या है, या तो पूरा का पूरा एंथर, ठीक है, जो एंथर होता है आपका, जो ये एंथर होते हैं इनको क्या है हम कल्चर के लिए यूज करते हैं, ठीक है। इनको क्या है आपका जो प्लांट टिश्यू कल्चर मीडिया होती है उसके ऊपर ग्रो किया जाता है और इससे प्लांट डेवलप किया जाता है, उसको क्या कहते हैं, एंथर कल्चर कहते हैं। और इसी से अगर इसका एक पोलन, ठीक है, अगर हम एक पोलन यूज कर रहे हैं कल्चर के लिए तो हम उसको क्या कह देते हैं, पोलन कल्चर बोल देते हैं, ठीक है। जो इसके बाद आता है आपका मेरिस्टम कल्चर। मेरिस्टम कल्चर में क्या होता है, जो प्लांट की टिप होती है, ठीक है, जो आपकी प्लांट की टिप होती है उनके टिश्यूज को लेके क्या है मेरिस्टम कल्चर किया जाता है। नेक्स्ट आता है आपका ओव्यूल कल्चर। जो प्लांट का फीमेल पार्ट होता है, जो ओव्यूल होता है उसके अंदर से सेल लेके क्या है ओव्यूल कल्चर किया जाता है। नेक्स्ट आता है आपका एक्सिलरी बड। देखिए एक्सिलरी बड कौन सी होती है आपके, ये स्टेम है, यहाँ पर क्या है लीफ अटैच है, ठीक है, यहाँ पर जहाँ जहाँ पर ये लीफ अटैच है और प्लस जहाँ ये स्टेम है यहाँ पर क्या है छोटी छोटी बड निकलती हैं, वही बाद में क्या है आपकी ब्रांचेस फॉर्म ले लेती हैं, उसी को क्या है एक्सिलरी बड किया कहा जाता है। जब इस बड का आप टिश्यू कल्चर के अंदर यूज करते हैं तो उसको आप क्या कहते हैं एक्सिलरी बड।
कल्चर कहते हैं, ठीक है। तो देखिए इसका राइट आंसर क्या होगा, इसका राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन बी मेरिस्टम कल्चर, ठीक है। दिनेश मौर्य जी ने आंसर दिया है मेरिस्टम कल्चर। जी हाँ बिल्कुल, इसका राइट आंसर क्या होगा आपका मेरिस्टम कल्चर होगा, क्योंकि जो आपके मेरिस्टम टिश्यू होते हैं, मेरिस्मेटिक जो टिश्यूज होते हैं वो क्या होते हैं आपके वायरस फ्री होते हैं, वहां तक वायरस नहीं पहुंचते। तो वायरस फ्री के लिए क्या है आप मेरिस्टम कल्चर यूज में लेते हैं। इसके अलावा मुझे बताइए कि हैप्लॉइड प्लांट डेवलप करने के लिए कौन सा कल्चर इनमें से यूज में लिया जाता है। हैप्लॉइड प्लांट डेवलप के लिए कौन सा कल्चर इनमें से यूज में लिया जाता है, इतना मैं नेक्स्ट क्वेश्चन देखता हूं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, sponge tissue disorder is a serious in following variety, ठीक है। मैंगो के अंदर जो है आपके कुछ डिसऑर्डर हैं जो बहुत ज्यादा इफेक्टिव हैं, ठीक है, बहुत ज्यादा क्या कर देते हैं, यील्ड का लॉस कर देते हैं। उसमें से एक जो है आपका स्पॉन्जी टिश्यू भी है, ठीक है। तो आपको बताना जो स्पॉन्जी टिश्यू डिसऑर्डर है वो जनरली कौन सी वैरायटी में देखने को मिलता है। ऑप्शन ए है आपके पास नीलम, बी है आपके पास बेंगलोरा, सी आपके पास अल्फांसो और डी आपके पास बंगाल पन्नी, ठीक है। तो देखिए जो नीलम वैरायटी है आपकी, नीलम वैरायटी जो है ये क्या है आपकी लॉन्ग ट्रांसपोर्ट के लिए क्या है बेस्ट है, ठीक है। लॉन्ग ट्रांसपोर्ट के लिए क्या है आपकी बेस्ट वैरायटी मानी जाती है नीलम जो वैरायटी है। इसके अलावा देखिए जो बेंगलोरा है, ठीक है, जो आपकी बेंगलोरा वैरायटी है इसको क्या है तोतापुरी भी बोला जाता है, ठीक है, इसको क्या है तोतापुरी भी बोला जाता है इस वैरायटी को। इसके अलावा जो आपकी अल्फांसो है इसके ये क्या है आपके इसको हाफस भी बोलते हैं, ठीक है, हाफस वैरायटी भी इसको बोलते हैं। ये क्या है बेस्ट एक्सपोर्ट वैरायटी जो है इसको माना जाता है, बेस्ट एक्सपोर्ट वैरायटी जो है इसको अल्फांसो को माना जाता है। और इस क्वेश्चन का राइट आंसर भी आपका क्या है अल्फांसो ही है। जो अल्फांसो जो है वो आपकी क्या है स्पॉन्जी टिश्यूज के लिए ससेप्टिबल है। अल्फांसो के अंदर जो है स्पॉन्जी टिश्यूज प्रेजेंट होते हैं, ठीक है, स्पॉन्जी टिश्यू डिसऑर्डर इसके अंदर पाया जाता है। इसके अलावा जो बंगाल पन्नी है, बंगाल पन्नी आपकी क्या है एक कॉमर्शियल वैरायटी है, कहाँ की, ये कॉमर्शियल वैरायटी है आपकी आंध्र प्रदेश की, ठीक है, आंध्र प्रदेश की क्या है ये कॉमर्शियल वैरायटी है। ये वैरायटी की कुछ स्पेसिफिक बात थी जो मैंने आपको बता दी है। नेक्स्ट देखिए, for uniform flowering naphthalene acetic acid application is followed when the crop attain, ठीक है। आपको बताना है कि यूनिफॉर्म फ्लावरिंग के लिए जो आपका एल ए ए है उसको किस स्टेज पे जो है प्लांट के ऊपर अप्लाई किया जाता है, ठीक है, किस स्टेज पे जो है प्लांट के ऊपर अप्लाई किया जाता है।
इसका जो है आप ही आंसर कीजिए, इसका आंसर मैं आपको नहीं बताऊंगा, ठीक है, इसका आंसर आप लोग ही कमेंट कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका which among the following are gynodioecious variety in papaya. ये आपको फोर वैरायटी है, फोर की फोर आपको मैं एक बात क्लियर कर दूं, ये चारों वैरायटी क्या है आपकी पपाया की है, लेकिन इनमें से गायनोडायोसियस वैरायटी कौन सी है आपको वो बतानी है, ठीक है। इतना मैं क्या करता हूँ आपको इन वैरायटी के करेक्टर या कुछ जो इंपॉर्टेंट बातें हैं वो डिस्कस कर लेता हूँ। जैसे देखिए सी ओ टू वैरायटी जो है, सी ओ टू वैरायटी आपकी क्या है, ये एक प्योर लाइन सिलेक्शन से डेवलप की गई है, ठीक है, प्योर लाइन सिलेक्शन से ये वैरायटी डेवलप की गई है। इसके अलावा इसका नेचर कैसा है, ये एक डायोसियस वैरायटी है, ठीक है, कैसी वैरायटी है, डायोसियस नेचर की है। इसके अलावा देखिए जो सी ओ फोर है, ठीक है, जो सी ओ फोर वैरायटी है ये एक हाइब्रिड वैरायटी है जो कि आपकी सी ओ वन एंड वाशिंगटन के क्रॉस से डेवलप की गई है। किससे, सी ओ वन और वाशिंगटन के क्रॉस से डेवलप की गई है। ये भी क्या है, एक डायोसियस वैरायटी है। नेक्स्ट है आपका जो आपकी सी ओ थ्री है, ये जो है आपकी C O two into sunrise solo, जो सनराइज सोलो पपाया की वैरायटी होती है उसके क्रॉस से डेवलप की गई है। ये क्या है आपकी एक गाइनोडायोसियस वैरायटी है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है, गाइनोडायोसियस वैरायटी आपसे पूछा हुआ है, तो सी ओ थ्री क्या है आपकी गाइनोडायोसियस वैरायटी है। इसके अलावा देखिए जो आपकी सी ओ फाइव वैरायटी है ये सिलेक्शन से डेवलप की गई है। किसके सिलेक्शन से, वाशिंगटन जो वैरायटी है आपकी पपाया की, ठीक है, जो वाशिंगटन वैरायटी है उसके सिलेक्शन से क्या है इसको डेवलप किया गया है। अब जो सी ओ फाइव और जो सी ओ टू, ठीक है, सी ओ फाइव और सी ओ टू ये दोनों वैरायटी क्या है आपकी, सी ओ टू और सी ओ फाइव क्या है, ये दोनों वैरायटी पपेन एक्सट्रैक्ट के लिए क्या है, बेस्ट है, ठीक है, पपेन एक्सट्रैक्ट के लिए क्या है, बेस्ट है, पपेन रिच होती हैं। अब सी ओ टू और सी ओ फाइव में से भी जो आपकी सी ओ फाइव वैरायटी है ये पपेन के लिए सबसे ज़्यादा बेस्ट आपकी मानी जाती है ये वैरायटी, ठीक है। तो ऑप्शन सी क्या होगा, इसका राइट आंसर होगा। ऑप्शन सी क्या होगा, इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, commercial method of propagation in breadfruit is why, ठीक है। अब देखिए ब्रेड फ्रूट क्या होता है, जनरली बहुत से स्टूडेंट शायद ही किसी ने देखा होगा। ब्रेड फ्रूट आपने जैक फ्रूट तो हर किसी ने देखा होगा, जैक फ्रूट है आपने हर किसी ने देखा होगा। तो ये ब्रेड फ्रूट है कैसा, जैक फ्रूट जैसा ही होता है, लेकिन इसका साइज क्या होता है, छोटा होता है थोड़ा, ठीक है। ये साइज में क्या है, छोटा होता है और जैक फ्रूट जैसा ही होता है। तो आपको बताना है इसका प्रोपेगेशन किस तरह से किया जाता है, ठीक है।
प्रोपगेशन आपको इसका बताना है। तो देखिए जैक फ्रूट के अंदर जो जनरली प्रोपगेशन आपका रूट कटिंग से किया जाता है। किससे किया जाता है? रूट कटिंग से जो है इसका प्रोपगेशन किया जाता है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। इसके अलावा देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका है, in where the fruit bud are born in. आपने जो है बेर को अगर प्लांट पे लगे देखा है तो आपको पता होगा इसका राइट आंसर क्या है। अगर आपने अगर पढ़ा है तो भी पता होगा। आपको बताना है जो बेर है वो कौन से फ्रूट कहाँ पर लगता है प्लांट पर, ठीक है, फ्रूट बड है उसकी कहाँ पर बोर्न होती है, कहाँ पर वो लगता है। तो देखिए जो बेर होता है उसकी जो फ्रूट जो फ्रूट बड आती है वो आती है आपकी current season shoot in leaf axil, जी नहीं यहाँ नहीं आती है, ठीक है। Past season shoot in terminal, जी नहीं यहाँ भी नहीं आती है। Past season shoot in leaf axil, जी नहीं यहाँ भी, ठीक है। तो इसका राइट आंसर जो है आपका ये है ऑप्शन बी, करंट सीजन की जो सूट होती है उसकी जो लीफ एक्सिल होती है, ठीक है, लीफ एक्सिल जैसे आपका ये क्या है, आपका बेर का प्लांट है, ये लीफ है, ठीक है, यहाँ पर जो आपकी जो लीफ एक्सिल होती है यहाँ पर क्या है, फ्लोवरिंग स्टार्च होती है, यहाँ पर आपकी फ्लोवरिंग आती है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन बी, ठीक है, ऑप्शन बी क्या होगा इसका राइट आंसर होगा, ठीक है, ऑप्शन बी क्या होगा इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which one is correctly matched. आपको बताना है इनमें से कौन सा जो है करेक्टली मैच्ड है। उसके बाद आपको क्या है, ठीक है, करेक्टली मैच्ड आपको आइडेंटिफाई करना है। तो देखिए जो एप्पल है, एप्पल के अंदर जो है आपका बीटर पीट देखने को मिलता है। एप्पल के अंदर क्या है आपको बीटर पीट जो है डिसऑर्डर देखने को मिलता है। बीटर पिट के अंदर क्या होता है, जो एप्पल आपका फ्रूट होता है उसके अंदर ऊपर क्या है ब्लैक ब्लैक स्पॉट पड़ जाते हैं, ठीक है, ब्लैक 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 स्पॉट पड़ जाते हैं। तो जनरली किसकी वजह से होता है, कैल्शियम की डेफिशिएंसी की वजह से होता है या फिर सोयल मॉइस्चर स्ट्रेस की वजह से होता है, ठीक है, कैल्शियम की डेफिशिएंसी से होता है या फिर सोयल मॉइस्चर स्ट्रेस की वजह से होता है, ठीक है। ये पॉइंट आप साथ में नोट कर लीजिएगा। नेक्स्ट आपका मैंगो, मैंगो के अंदर जो जनरली देखिए डाई बैक देखने को मिलता है, ठीक है, मैंगो के अंदर क्या है डाई बैक देखने को मिलता है, ठीक है। इसके अलावा जो डाई बैक आपकी है ये एक जो सीट्रस प्लांट होते हैं, जो सीट्रस प्लांट होते हैं उनका क्या है काफी फेमस जो है डिसऑर्डर है, जो कि आपकी किसकी वजह से, कॉपर डेफिशिएंसी की वजह से होता है, ठीक है, किसकी डेफिशिएंसी की वजह से, कॉपर डेफिशिएंसी की वजह से ये होता है। इसके अलावा देखिए पोमग्रेनेट, ठीक है, पोमग्रेनेट के अंदर जनरली क्या आपको क्रैकिंग, ठीक है, पोमग्रेनेट के अंदर जनरली क्या है फ्रूट क्रैकिंग देखने को मिलती है।
फ्रूट क्रैकिंग देखने को मिलती है, जो कि आपकी किस वजह से होती है, ये जो है दो वजह से होती है। एक तो आपकी बोरोन की डेफिशिएंसी से, ठीक है, फ्रूट क्रैकिंग किस वजह से होती है, बोरोन की डेफिशिएंसी से होती है। इसके अलावा क्या होता है, जो आपका डे और नाइट का जो टेम्परेचर होता है, डे और नाइट का टेम्परेचर होता है, उसमें क्या होता है, काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस होता है, extreme difference between day and night temperature, उसकी वजह से भी क्या होती है, फ्रूट क्रैकिंग होती है। किसके अंदर, पोमग्रेनेट के अंदर। इसके अलावा देखिए बनाना, बनाना के अंदर जो है लंपीनेस डिसऑर्डर होता है, लंपीनेस जो है ये पाया जाता है, तो इसका राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन डी, ठीक है। लंपीनेस किसके अंदर देखने को मिलती है, बनाना के अंदर देखने को मिलती है। इसमें जनरली क्या होता है, ये यहाँ लंपीनेस जनरली जो फ्रूट होता है आपका बनाना, उसके अंदर क्या होता है, सेल एक साथ इकट्ठे हो जाते हैं, उनकी प्रॉपर डेवलपमेंट नहीं हो जाती, वहां से डेवलपमेंट नहीं हो पाती, वहां से क्या है आपका बनाना छोटा रह जाता है और क्या है वो प्रॉपर से पक भी नहीं पाता है, प्रॉपर राइप भी नहीं होता है, ठीक है। तो ऑप्शन डी क्या है इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है मैच द फॉलोइंग, आपको ये मैच करना है, ठीक है। जो गुआवा है, इधर क्या है आपको फ्रूट प्लांट, फ्रूट प्लांट दिए गए, इधर उनकी वैरायटी दी हुई है, ठीक है। एक वैरायटी तो इसमें हर किसी को पता ही होगी, ठीक है, उसके हिसाब से अगर आपको आंसर मिलता हो तो ठीक है, नहीं तो आप इसमें आंसर बताइए। देखिए फटाफट क्या है, तो देखिए जो इसका गुआवा है, ठीक है, तो इसकी जो गुआवा की इसमें कौन सी वैरायटी है, जो आपकी अर्का अर्का अमूल्य है, वो किसकी वैरायटी है आपकी गुआवा की वैरायटी है। इसके अलावा देखिए जो पोमग्रेनेट है, ठीक है, पोमग्रेनेट की कौन सी वैरायटी है, पोमग्रेनेट की है भगवा, ठीक है, भगवा जो वैरायटी है किसकी आपकी पोमग्रेनेट की है। इसके अलावा देखिए पाइनएप्पल, ठीक है, पाइनएप्पल की वैरायटी कौन सी है, अबेकस, ठीक है, अबेकस की वैसे अबेकस किसकी वैरायटी है आपकी पाइनएप्पल की है। इसके अलावा देखिए जो बेर है, बेर की वैरायटी कौन सी है आपकी सी, ठीक है, उमरन जो है आपकी क्या है, बेर की वैरायटी है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन ए क्या होगा इसका राइट आंसर होगा, ठीक है, ऑप्शन ए क्या होगा इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका pineapple is the variety of, pineapple किसकी वैरायटी है, ठीक है, पाइनएप्पल किसकी वैरायटी है, क्या पाइनएप्पल की वैरायटी है, पाइनएप्पल क्या पाइनएप्पल की वैरायटी है? जी नहीं, पाइनएप्पल आपकी पाइनएप्पल की वैरायटी नहीं है, ना ही ये मैंगो की वैरायटी है और ना ही ये मैंड्रिन ऑरेंज की वैरायटी है। पाइनएप्पल आपकी वैरायटी है स्वीट ऑरेंज की, ठीक है। पाइनएप्पल आपकी किसकी वैरायटी है, स्वीट ऑरेंज की है पाइनएप्पल वैरायटी। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका bitter pit of apple is due to. अभी मैंने थोड़ी देर पहले ही ऊपर बताया था कि बीटर पीट जो है एप्पल के अंदर किसकी डेफिशिएंसी की वजह से होता है। आपको दो रीजन बताए थे, अगर आपने ध्यान से सुना होगा तो आप इजीली इसका आंसर दे सकते हैं।
सत्य प्रकाश जी ने कमेंट किया है स्वीट ऑरेंज। जी हाँ, बिल्कुल ठीक कहा है आपने। जो आपका पाइनएप्पल जो वैरायटी किसकी है, स्वीट ऑरेंज की वैरायटी है। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर दीजिए, bitter pit of apple is due to. Bitter pit apple के अंदर किसकी वजह से होती है? ठीक है जी, बिल्कुल ठीक बात है। किसकी वजह से होती है आपकी बीटर पिट जो है एप्पल के अंदर कैल्शियम की डेफिशिएंसी से होती है। इसके अलावा जो है सोयल मॉइस्चर स्ट्रेस होता है उसकी वजह से भी एप्पल के अंदर बीटर पिट देखने को मिलती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, dash is the root stock used for grafting in sapota. इनमें से कौन सी रूट स्टॉक है जो सपोता के ग्राफ्टिंग के मतलब कि सपोता की रूट स्टॉक है और ग्राफ्टिंग के लिए यूज की जाती है? तो देखिए जो आपकी बैल बैली कोलंबन या फिर तेरह एक जो है, ये दोनों तो आपकी किसकी रूट स्टॉक है, मैंगो की रूट स्टॉक है। ठीक है, किसकी रूट स्टॉक है, मैंगो की। इसके अलावा जो आपकी रैमसे और पाला बची है, ठीक है, रैमसे और पाला जो है यही रूट स्टॉक आपकी बची हुई है। तो देखिए इसका जो राइट सपोता की आपकी रूट स्टॉक कौन सी है, सपोता की आपकी रूट स्टॉक है पाला। ठीक है, सपोता की रूट स्टॉक है आपकी पाला। और जो रैमसे है ये आपकी किसकी रूट स्टॉक है, ये है आपकी ग्रेप वाइन की। ठीक है, ग्रेप की रूट स्टॉक है ये रैमसे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका bearing habit of jackfruit. Jackfruit की बियरिंग हैबिट बतानी है, मतलब कि जैक फ्रूट टर्मिनल, उसका जो फ्रूट है आपका टर्मिनल पे आता है या फिर कॉलीफ्लोरस होता है या फिर लेटरल होता है या फिर both terminal and lateral on leaf होता है। तो देखिए मैं बताता हूँ, जो जैक फ्रूट होता है उसका जो फ्लावर होता है आपका जनरली ब्रांचेज या फिर स्टेम के ऊपर होता है। जो मेन स्टेम ब्रांचेज होती हैं उस पर या फिर स्टेम के ऊपर उसका फ्लावर आता है, उसी पे उसका फ्रूट लगता है। तो उसको हम क्या बोलते हैं, उसको उसके नेचर को बोलते हैं क्लोरीफोर क्लोरी कॉलीफ्लोरस बोलते हैं उस नेचर को। उस नेचर को क्या बोलते हैं, कॉलीफ्लोरस बोलते हैं। ऑप्शन बी क्या होगा इसका राइट आंसर होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका pollarding and dehorning is practised in. Pollarding या फिर डी हॉर्निंग किसमें की जाती है, मैंगो के अंदर, सीट्रस के अंदर, गुआवा के अंदर या फिर आंवला के अंदर। देखिए पोलार्डिंग मैं बताता हूँ, पोलार्डिंग जनरली हम कम करते हैं या फिर डी हॉर्निंग हम जनरली कब की जाती है, ये जब आपके फ्रूट प्लांट क्या है काफ़ी पुराने हो जाते हैं और क्या है फ्रूट देना बंद कर देते हैं, तो हम क्या करते हैं जो आपके प्लांट होते हैं, ठीक है, जो आपके ओल्ड प्लांट होते हैं उनकी जो ब्रांचेस होती है उस ब्रांच का लगभग यहाँ पर कितना 30 सेंटीमीटर छोड़ के उसके बाद उनको कट कर दिया जाता है। उसके बाद क्या है उनको कट कर दिया जाता है, इसी को पोलार्डिंग या डी हॉर्निंग कहा जाता है। ये जो जनरली है आपकी गुआवा के अंदर यूज की जाती है, गुआवा के अंदर जो है पोलार्डिंग आपकी यूज में ली जाती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका Arka Sahan is a variety हो, ठीक है, अर्का सहन है वो किसकी वैरायटी है, कस्टर्ड एप्पल की, ग्रेप्स की, पपाया की या फिर मैंगो की। तो देखिए जो अर्का सहन आपकी है ये कस्टर्ड एप्पल की वैरायटी है, ठीक है, अर्का सहन किसकी वैरायटी है, कस्टर्ड एप्पल की वैरायटी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the ultra dwarf root stock of apple is, ठीक है, एप्पल का अल्ट्रा ड्वार्फ रूट स्टॉक बताना है, ठीक है। तो देखिए एप्पल का जो अल्ट्रा ड्वार्फ रूट स्टॉक है वो है M twenty seven. M twenty seven क्या है आपका अल्ट्रा ड्वार्फ रूट स्टॉक है। और इसके अलावा जो आपके ये तीनों रूट स्टॉक क्या है, बिगरस रूट स्टॉक है, किसके, एप्पल के ही ये तीनों बिगरस रूट स्टॉक हैं। ये मैंने बात बता दिया। इसके बाद इसके अलावा आप सिंपल सा क्वेश्चन पूछता हूँ, जो आपका एप्पल का ड्वार्फ रूट स्टॉक कौन सा है, एप्पल का ड्वार्फ रूट स्टॉक कौन सा है, कमेंट कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए इतना, नेक्स्ट क्वेश्चन जो है लीची is commercially propagated through, लीची जो है कैसे जो है जनरली प्रोपोगेट की जाती है, ग्राफ्टिंग से, एयर लेयरिंग से, चिपिंग चिप बडिंग से या फिर रूट कटिंग से। तो लीची जो जनरली देखिए किससे कटिंग प्रोपोगेट करते हैं हम, एयर लेयरिंग से जो है लीची की प्रोपोगेशन की जाती है, ठीक है, एयर लेयरिंग से या फिर जिसको हम क्या बोलते हैं गुट्टी, ठीक है, गुट्टी जिसको बोलते हैं उससे क्या होती है लीची की प्रोपोगेशन की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका the genome of Narendra banana, ठीक है, नरेंद्र बनाना का जीनोम कौन सा है आपको ये बताना है, ए ए बी या A A A, A A A, A A, ठीक है। जी हाँ, जो एप्पल की जो ड्वार्फ रूट स्टॉक है वो एम नाइन क्या है आपकी ड्वार्फ रूट स्टॉक है एप्पल की, ठीक है। तो देखिए इसका जो राइट आंसर है नरेंद्र बनाना का जो जीनोम है वो कौन सा है, ए ए बी क्या है, नरेंद्र बनाना का क्या है, जीनोम है, ठीक है, ऑप्शन ए क्या है इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है fruit drop in mango minimised by, ठीक है, मैंगो के अंदर आपको फ्रूट ड्रॉप रोकना है तो कौन से हार्मोन से जो है आप उसको मिनिमाइज कर सकते हैं। तो देखिए जो जिटीन होता है, जो ऑप्शन ए है आपका जिटीन, ये क्या है आपका एक हिसाब से साइटोकाइनिन, ठीक है, ये क्या है आपका एक साइटोकाइनिन है। जिटीन क्या है आपका फर्स्ट, फर्स्ट नेचुरल साइटोकाइनिन है जो कि आपका डिस्कवर किया गया था, ठीक है, फर्स्ट नेचुरल साइटोकाइनिन है जो कि आपका डिस्कवर किया गया था किसके अंदर, जो आपका मेज होता है, मेज का जो सीड होता है उसका जो इमेच्योर एंडोस्पर्म होता है उसके अंदर जिटीन को जो है डिस्कवर किया गया था। ये आपका फर्स्ट साइटोकाइनिन था। इसके अलावा देखिए जी ए थ्री, जी ए थ्री का जनरली जो है किसके लिए यूज किया जाता है, सीड डोरमेंसी के ब्रेकेज के लिए यूज किया जाता है। ईथरल का जो है ये आपका गैसियस हार्मोन है जिसका राइपनिंग के लिए यूज किया जाता है। तो फ्रूट ड्रॉप के लिए एक ही बचा है जो कि एन ए है, ठीक है। लगभग 25 पर 25 ppm का सॉल्यूशन क्या है, हम फ्रूट ड्रॉप के लिए, फ्रूट ड्रिप को रोकने के लिए यूज में करते हैं, किसके अंदर, मैंगो के अंदर। नेक्स्ट है आपका question, success of high density planting relies on, ठीक है, जो हाई डेंसिटी प्लांटिंग है वो किसके किस पे बेस है, use of dwarf varieties, use of dwarf root stock या फिर यूज ऑफ ग्रोथ रिटार्डेंट। तो देखिए जो ये success of high density planting है ये इन तीनों की वजह से है, ड्वार्फ, ड्वार्फ वैरायटीज की वजह से, दूसरा ड्वार्फ रूट स्टॉक की वजह से, तीसरा जो है ग्रोथ रिटार्डेंट के यूज की वजह से क्या है ये हाई डेंसिटी प्लांटिंग है, ये तीनों के लिए ठीक है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, dash is used to introduced off seasonal flowering in mango. और मैंगो के अंदर off seasoning, off seasonal flowering करनी हो तो इसमें से जो है कौन सा यूज में किया, कौन सा हार्मोन जो यूज में लिया जाता है, काइनेटिन, जी ए थ्री या फिर प्रोकुलोब्यूट्राजोल या फिर एन ए ए। देखिए मैंगो के अंदर आपको जो है अगर ऑफ फ्लावरिंग करनी हो तो जनरली जो है प्रोकुलो, प्रोकुलोब्यूट्राजोल जो है यूज में लिया जाता है, ठीक है। ऑप्शन सी क्या है इसका राइट आंसर है, प्रोकुलोब्यूट्राजोल जो है यूज में लिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, Pant Shivani is the variety of, Pant Shivani किसकी वैरायटी है? पंत शिवानी जो है आपकी कैरमबोला की वैरायटी है, मैंगोस्टीन की या फिर बेल की या फिर लीची। पंत शिवानी जो है आपकी बेल की वैरायटी है, ठीक है, बेल की आपकी क्या है ये वैरायटी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, areca nut is propagated by, अभी मैंने शायद फर्स्ट क्वेश्चन ही था, हाँ फर्स्ट क्वेश्चन के अंदर ही बताया था कि जो एरिका नट हो गया, फालसा हो गया, जामुन हो गया, इनका प्रोपोगेशन किससे होता है? तो एरिका नट जो जनरली है किससे प्रोपोगेट किया जाता है? आपका सीड से प्रोपोगेट किया जाता है। किससे प्रोपोगेट किया जाता है? सीड से जो है एरिका नट का प्रोपोगेशन किया जाता है। ऑप्शन ए क्या है इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, CPCRI is located at, ठीक है, फुल फॉर्म मैं बता देता हूँ, central plantation crop research institute आपका कहाँ पर इस्टेब्लिश है, ठीक है, सेंट्रल प्लांटेशन क्रॉप इंस्टीट्यूट आपका कहाँ पर इस्टेब्लिश है, ठीक है। स्टेट का नाम भी चलो मैं बता देता हूँ, स्टेट का नाम है केरला। अब बताइए इसमें से कौन सी डिस्ट्रिक्ट है? देखिए जो CPCRI है जो कि आपका 1960, 1916 के अंदर इस्टेब्लिश किया गया था, ये आपका कहाँ पर कसरागोड केरला के अंदर इस्टेब्लिश है, ठीक है, कसरागोड केरला के अंदर ये इस्टेब्लिश है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the highly adapted type of cocoa to Indian condition is, ये देखिए जो चार है, चारों की चारों आपकी क्या है कोकोआ की स्पीसीज है, चारों की चारों आपकी कोकोआ की स्पीसीज है। जो इंडिया के अंदर सबसे ज्यादा अडेप्टेड है वो आपकी है फोरेस्ट्रो, ठीक है, फोरेस्ट्रो जो है इंडिया के अंदर सबसे ज्यादा अडेप्टेबल जो है आपकी स्पीसीज है कोकोआ की, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in coconut the mother palm should have a yield of dash nuts per year. मतलब कि क्वेश्चन ने क्या पूछा है, क्वेश्चन ने पूछा है कि जो आपका कोकोनट प्लांट होता है वो एक ईयर में, वन ईयर में कितने जो है नट या फिर कितने जो है कोकोनट प्रोड्यूस करता है। तो देखिए अगर जो है कोकोनट जो जनरली कितने हंड्रेड से अबव, ठीक है, हंड्रेड से अबव क्या है आपके नट्स प्रोड्यूस करता है पर ईयर में पर प्लांट पे, ठीक है, पर ईयर में पर प्लांट पे जो है हंड्रेड से अबव प्रोड्यूस करता है। तो जनरली इसका ऑप्शन क्या होगा, ऑप्शन बी वन ट्वेंटी इसका राइट आंसर होगा। ये जो जनरली किस कंडीशन में होता है, इरिगेटेड कंडीशन में होता है। इरिगेटेड कंडीशन में जो है हंड्रेड से अबव प्रोड्यूस करता है। अगर रेनफेड कंडीशन होगी, अगर रेनफेड कंडीशन होगी तो जनरली कितना सिक्सटी टू एट्टी, ठीक है, सिक्सटी टू एट्टी जो है नट प्रोड्यूस करता है पर प्लांट पर ईयर, ठीक है, पर प्लांट पर ईयर क्या है सिक्सटी टू एट्टी नट प्रोड्यूस करता है अगर रेन फेड कंडीशन होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन जो है आपका, in areca nut for processing of kalipak nuts are harvested when they are. अब देखिए आपने जो है सिंपल जो है नट सुपारी, सुपारी आपने हर किसी ने देखी होगी, हवन वैसे खाई नहीं होगी तो हवन वगैरह में यूज करते ही है, तो सुपारी आपने देखी होगी। तो आपको बताना है जो कलीपक नट होता है या फिर जो कलीपक सुपारी होती है वो कैसे बनाई जाती है। तो ठीक है, तो उसको बनाने के लिए ना उसको एक प्रॉपर टाइम पे क्या है हार्वेस्ट करना पड़ता है, उसको एक प्रॉपर टाइम पे क्या है हार्वेस्ट करना पड़ता है। तो देखिए जो ड्राई नट होता है, जो उसको ड्राई नट, जो ड्राई सुपारी होती है मार्केट में मिलती है, उसको तो जनरली क्या है आप नाइन मंथ बाद आप क्या है मतलब कि उसको हार्वेस्ट कर लेते हैं और उसको नॉर्मली ड्राई कर लेते हैं और क्या है वो आपकी ड्राई सुपारी बन जाती है। इसके अलावा देखिए अगर जो आपको कलीपक नट बनाना तो जनरली कितना सिक्स टू सेवन मंथ, ठीक है, सिक्स टू सेवन मंथ पे उसको हार्वेस्ट किया जाता है। उसके बाद क्या है उसको वाटर के अंदर बॉईल किया जाता है, वाटर के अंदर उसको कट किया जाता है, कट करके उसको वाटर के अंदर बॉईल करते हैं, तीन या चार बार लगभग है उसको बॉईल कर लेते हैं। उसके बाद क्या है आपका जो कलीपक होता है, ठीक है, ये कलीपक एक क्या है आपका कंसंट्रेटेड लिक्विड होता है, जो कि आपका कैसे बनता है, जब आपकी जो ये नट्स हैं उनको हार्वेस्ट करने के बाद, उनको कट करने के बाद आप वाटर के अंदर उनको बॉईल करते हैं तीन से चार बार, तब आपका ये कलीपक बनता है। इस कलीपक से क्या किया जाता है, नट को क्या किया जाता है आपका, उसको कोटिंग की जाती है उससे, ठीक है, कोटिंग की जाती है, उसी को हम कलीपक नट बोलते हैं। तो जनरली इसकी हार्वेस्टिंग के सिक्स टू सेवन मंथ पे की जाती है। और जो नॉर्मली आपका जो ड्राई नट होता है उसकी जो हार्वेस्टिंग है वो आफ्टर नाइन मंथ की जाती है, ठीक है, आफ्टर नाइन मंथ या फिर नाइन मंथ पे की जाती है हार्वेस्टिंग, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, dash is the leading state in cashew nut production in India. कौन सा स्टेट है कैशियो नट प्रोडक्शन में लीडिंग स्टेट है?
तो देखिए सबसे ज़्यादा जो कैश्यू नट का प्रोडक्शन है वो कहाँ होता है? महाराष्ट्र के अंदर सबसे ज़्यादा कैश्यू नट का प्रोडक्शन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, dash is the variety of palmyra. ठीक है, पलमीरा क्या है आपका? एक पाम है, जैसे अरिका पाम है, ठीक है, ये क्या है? पलमीरा भी आपका एक पाम है। तो इसकी वैरायटी बतानी है आपको, इसमें से कौन सी जो है पलमीरा की वैरायटी है। तो देखिए जो एस वी पी आर वन, ठीक है, S V P R one किसकी वैरायटी है आपकी? पलमीरा की वैरायटी है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका, कली कई कुच्ची is the areca nut variety popular in. जो कई कुच्ची आपकी एरिका नट की वैरायटी है, कौन से स्टेट में ये सबसे ज़्यादा पॉपुलर है? कर्नाटका में, तमिलनाडु में, वेस्ट बंगाल में या फिर असम में? जो कई कुच्ची आपकी वैरायटी है असम स्टेट में सबसे ज़्यादा, ठीक है, असम स्टेट में क्या है सबसे ज़्यादा ग्रो की जाती है, वहाँ पर क्या है सबसे ज़्यादा ये पॉपुलर है। The quality seedling in coconut is selected based on. Coconut के अंदर जो है आपको अगर क्वालिटी सीडलिंग सिलेक्ट करनी है तो कौन कौन से पैरामीटर आप यूज करते हैं? अर्ली एंड बिगरनेस, या फिर मैक्सिमम गिर्थ एट बेस, या फिर अर्ली स्प्लिटिंग ऑफ लीव्स। तो देखिए जनरली ये तीनों के तीनों पैरामीटर क्या हैं आपके काउंट किए जाते हैं क्वालिटी सीडलिंग को सिलेक्ट करने के लिए, किसकी? कोकोनट की। तो आंसर क्या होगा इसका? ऑप्शन डी है इसका राइट आंसर होगा, ठीक है, ऑप्शन डी क्या है इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, the correct sequence of cashew processing is. अब जब कैशियो नट है उसकी हार्वेस्टिंग कर ली जाती है तो उसके प्रोसेसिंग के लिए कौन सा सीक्वेंस यूज किया जाता है, आपको सीक्वेंस बताना है। देखिए कैशियो नट जब हार्वेस्ट किया जाता है तो उसके प्रोसेसिंग के लिए सबसे पहले क्या किया जाता है, उसको रोस्ट किया जाता है, ठीक है। रोस्ट करने के बाद क्या है उसकी सेलिंग की जाती है। सेलिंग के करने के बाद क्या किया जाता है, उसकी पीलिंग की जाती है, और पीलिंग के बाद क्या है उसकी ग्रेडिंग की जाती है। अगर आपने कैशियो नट का फ्रूट नहीं देखा है तो आपने ग्राउंड नट तो हर किसी ने देखी होगी, ठीक है। ग्राउंड नट को भी क्या करते हैं, पहले हम रोस्ट करते हैं, उसके बाद उसका सेल रिमूव करते हैं, ठीक है। सेल रिमूव करते हैं तो उसको क्या कहते हैं, सेलिंग कहते हैं। और जो उसके जब उसका सीड होता है उसके ऊपर जो सीड कोट होता है जिसको हम क्या कहते हैं, टेस्टा कहते हैं, ठीक है। जब हम उस टेस्टा को रिमूव करते हैं तो उसको हम पीलिंग कहते हैं। इसी तरह सेम ही प्रोसेस क्या है आपका कैशियो नट के अंदर भी किया जाता है, उसको पहले रोस्ट किया जाता है, रोस्ट करने के बाद क्या है उसके शेलिंग, उसके शेल को रिमूव किया जाता है।
फिर जो आपको शेलिंग करने के बाद जो आपको कैशियो मिलता है वो कैसा मिलता है, आपका कैशियो होता है प्लस क्या होता है उसके अंदर टेस्टा भी होता है, प्लस क्या होता है टेस्टा होता है। और जब इस टेस्टा को रिमूव किया जाता है उसको हम पीलिंग कहते हैं। तो इसका राइट आंसर क्या होगा आपका, ऑप्शन ए जो है इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। रोस्टिंग, सेलिंग, पीलिंग, ठीक है, रोस्टिंग, सेलिंग, पीलिंग, उसके बाद उसकी क्या है ग्रेडिंग की जाती है। ऑप्शन क्या है इस, ए क्या है इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मैच द फॉलोइंग, ठीक है, आपको ये मैच करने हैं। तो देखिए जो टी है आपकी, टी आपकी कहाँ की ओरिजिन है, आपकी चाइना की, ठीक है। टी का हर किसी को पता होगा चाइना की ओरिजिन है। इसके अलावा देखिए जो कोकोआ है आपका, या जिसको कॉफी बोलते हैं, ये कहाँ का ओरिजिन है आपका, साउथ अमेरिका का है। इसके अलावा देखिए जो आपका कॉफी है, कॉफी आपका है एथियोपिया का, ठीक है। कॉफी कहाँ का ओरिजिन है, एथियोपिया का। कैश्यू आपका कहाँ का ओरिजिन है, ब्राजील का, ठीक है। कैश्यू कहाँ का ओरिजिन है आपका, ब्राजील का। तो इस तरह का जो सीक्वेंस है, इस तरह का सीक्वेंस है जो यहाँ पर प्रेजेंट नहीं है, तो इसका जो करेक्ट सीक्वेंस यही है जो मैंने अभी लिखा है, ठीक है। इसका जो है इस क्वेश्चन के अंदर क्या है, डिफेक्ट है, ठीक है। इस क्वेश्चन के अंदर क्या है, डिफेक्ट है, इसके अंदर प्रॉपर सीक्वेंस इस तरह का कोई ऑप्शन नहीं दिया हुआ है। टी का ओरिजिन आपका जो है चाइना है। इसके अलावा जो कोकोआ का ओरिजिन है आपका साउथ अमेरिका है, और कॉफ़ी का जो ओरिजिन आपका इथियोपिया है। इसके अलावा जो कैश्यू का ओरिजिन है आपका ब्राजील है, ठीक है। ये इसका करेक्ट सीक्वेंस है, ये इसकी करेक्ट मैचिंग है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। Next question is the period of blossom shower rain of coffee in South India is, ठीक है। आपको मतलब कि ब्लॉसम शॉवर जो है कॉफी के अंदर साउथ इंडिया के अंदर, वो आपको पीरियड बताना है कौन सा पीरियड है। देखिए जनरली जो साउथ इंडिया के अंदर है मार्च अप्रैल, ठीक है, मार्च अप्रैल क्या है आपका ब्लॉसम शॉवर पीरियड है, ठीक है, कॉफी के अंदर। चलिए स्टूडेंट आपके लिए एक इम्पोर्टेंट इंफॉर्मेशन है। अगर आप लोग क्या है IPS AFO, IPS AFO exam की प्रिपरेशन कर रहे हैं, ठीक है, तो हमारे द्वारा कोर्स चलाया जा रहा है जिसके अंदर आपको जो है प्रीलिम और प्लस मेंस और प्लस इंटरव्यू क्या है तीनों की आपको गाइडलाइंस दी जाएंगी, ठीक है, तीनों की जो आपकी तैयारी करवाई जाएगी। इस कोर्स के अंदर जो आपको है वीडियो क्लासेस मिल जाएंगी प्री प्लस मेंस दोनों की, और आपको Study Material जो है प्री प्लस मेंस का मिल जाएगा। साथ ही साथ क्या है 70 प्लस मॉक टेस्ट आपको मिल जाएंगे। इसके साथ ही जो है आपको प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर और साथ ही जो है इंटरव्यू की गाइडेंस भी आपको दी जाएगी, ठीक है। अगर आप इस कोर्स को ज्वाइन करना चाहते हैं तो ज्वाइन कर सकते हैं। इस कोर्स का जो प्राइस है सिर्फ 1699 रुपीज़ है, ठीक है। आपको ये कोर्स परचेज करना है तो आप हमारी ऐप Agriculture & GK से इसको परचेज कर सकते हैं, या हमारी जो वेबसाइट है agriculture G K dot in, agriculture जो जी के डॉट इन से भी क्या है इसको आप परचेज कर सकते हैं, ठीक है। परचेज करने का जो लिंक है आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसके अलावा आपकी अगर कोई क्वेरी है तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं, कांटेक्ट नंबर भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा, ठीक है स्टूडेंट। तो चलिए क्लास को कंटिन्यू करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारा है क्वेश्चन नंबर 53, चं-, अ, Chandragiri is a variety of. Chandragiri किसकी वैरायटी आपको बतानी है, कोकोआ, कार्डेमोम, कॉफी या टी की। तो देखिए चंद्रागिरी वैरायटी आपकी किसकी है, कॉफी की जो है चंद्रागिरी वैरायटी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन जो है आपका, in tea harvesting plucking refers to. Plucking generally जो है टी के अंदर किस स्टेज पे की जाती है, तो प्लकिंग जनरली की जाती है removal of 2 3 leaves and a bud. Option B क्या होगा इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। ऑप्शन बी क्या होगा इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, in which, in which is correctly matched spacing for tea, ठीक है। जो टी के लिए करेक्टली मैच्ड स्पेसिंग कौन सी है, ऑप्शन ए है आपके पास up and down 1.5 into 1.5 metre, contour single has 1.2 into 1.5 metre, ये कितनी होती है आपकी 0.75 मीटर होती है, ठीक है। ये भी आपकी रॉन्ग है, ये भी आपकी रॉन्ग है। करेक्ट करेक्ट सीक्वेंस क्या है आपका 1.35 into 0.75 metre into 0.75 metre. Option C क्या है इसका राइट आंसर है, ठीक है। ऑप्शन सी क्या है इसका राइट आंसर है। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which is not a cover crop for rubber, ठीक है। इनमें से रबर के लिए कवर क्रॉप कौन सी नहीं है, सिस्वेनिया, सिस्वेनिया ग्रैंडिफ्लोरा क्या है आपकी, ये कवर क्रॉप के अंदर नहीं आती, रबर की ये कवर क्रॉप नहीं है। इसके अलावा ये तीनों आपकी क्या है, कवर क्रॉप के अंदर आती है, ठीक है, रबर की कवर क्रॉप के अंदर आती है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है आपका, the highest tapping intensity system in rubber is, ठीक है। जो टैपिंग इंटेंसिटी है रबर के अंदर वो हाईएस्ट इंटेंसिटी मतलब कि कौन सी है इसके अंदर आपको ये बतानी है। तो देखिए जो इसका राइट आंसर है वो आपका है एस टू डी वन, ठीक है। एस टू डी वन क्या है इसका राइट आंसर है। Next question, the annual NPK requirement for cocoa, ठीक है। जो एनुअल, अ, एनपीके रिक्वायरमेंट है कोकोआ की वो बतानी है आपको, लेकिन ग्राम पर ट्री, एक ट्री की बतानी है, ग्राम के अंदर यूनिट है उसकी, ध्यान रखिएगा। तो देखिए जो इसका राइट आंसर है 100 ग्राम क्या है आप नाइट्रोजन लेते हैं, फास्फोरस जो है 40 ग्राम ली जाती है, 140 ग्राम क्या है पोटेशियम ली जाती है। ऑप्शन बी क्या है इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है in a dioecious palm dash is a dioecious palm. ये सारे के सारे क्या है आप, ये सारे के सारे क्या है आपके पाम है, palmyra palm, coconut palm, arecanut palm, oil palm. आपको बताना है इसमें से डायोसियस कौन सा है। तो देखिए जी इसमें से जो डायोसियस पाम आपका कौन सा है, डायोसियस पाम जो आपका है वो है पल्मीरा पाम, ठीक है। बाकी सारे क्या है ये मोनोसियस के अंदर आते हैं। ये सारे के सारे कैसे पाम है, मोनोसियस पाम है आपके, ठीक है। पल्मीरा पाम क्या है आपका डायोसियस पाम है एक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, dash part of oil palm tree gives maximum oil recovery, ठीक है। मैक्सिमम ऑयल रिकवरी जो है किससे मिलती है? ये देखिए जो आपका ऑयल पाम होता है उसका जो है फ्रूट कुछ इस तरह से होता है, ये क्या है उसका एक्सोकार्प होता है, ये क्या है उसके मीजोकार्प होते हैं, जिसको हम क्या बोलते हैं पल्प भी बोलते हैं, ठीक है, जिसको हम क्या बोलते हैं पल्प भी बोलते हैं। और ये क्या होता है उसका कर्नल होता है, ठीक है, ये क्या होता है कर्नल होता है। तो सबसे ज्यादा जो ऑयल एक्सट्रैक्शन आपका किससे निकलता है, मीजोकार्प से निकलता है, या फिर जिसको पल्प कहा जाता है, पल्प से क्या है सबसे ज्यादा ऑयल निकलता है। तो ऑप्शन, ऑप्शन बी क्या होगा इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, which of the following is the cause of bitterness in wild form of bottle gourd. Bit जो बॉटल गार्ड है उसके अंदर बिटरनेस जो होती है किस वजह से होती है? बहुत ही इजी क्वेश्चन है, कमेंट कीजिए फटाफट। देखिए इतना ऑप्शन पे नजर डाल लेते हैं। सोलेनिन की वजह से क्या होता है, पोटैटो के अंदर ग्रीननेस होती है, ठीक है। जो ग्रीन पिगमेंट पोटैटो के अंदर डेवलप होता है किसकी वजह से होता है, सोलेनिन के अंदर वजह से होता है। जो टर्मरिक का येलो कलर होता है, टर्मरिक का येलो कलर आपका किसकी वजह से होता है, आपका कुरकुमिन की वजह से होता है, ठीक है। तो नेक्स्ट जो है आपका कुकरबिटेसिन, इसका क्या है राइट आंसर है। बिटर जो बोटल गार्ड है वो बिटरनेस किसकी वजह से होता है आपका कुकरबिटेन की, कुकरबिटेसिन की वजह से होता है। किसकी वजह से होता है, कुकरबिटेसिन की वजह से जो है उसके अंदर बिटरनेस होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Pusa Chikni is a variety of. Pusa Chikni आपकी किसकी वैरायटी है, स्पॉन्ज गार्ड की, रिज गार्ड की, बोटल गार्ड की या स्नैक गार्ड की? तो पूसा चिकनी जो देखिए आपकी किसकी, स्पॉन्ज गार्ड की वैरायटी है आपकी, ठीक है। ऑप्शन ए क्या है इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which is the following type of vegetable gardening is followed in Dal Lake of Kashmir valley. देखिए जो Dal lake of Kashmir valley है उसमें क्या करते हैं, जो बैम्बू होते हैं बैम्बू का एक फ्लोट बेड बनाते हैं, उसको लेक के अंदर फ्लोट करके और उसके ऊपर क्या है खेती की जाती है, वेजिटेबल्स ग्रो की जाती हैं, उसको क्या कहा जाता है, फ्लोटिंग गार्डनिंग कहा जाता है। किचन गार्डन का आपको सबको पता ही होगा। इसके अलावा हाइड्रोफोनिक्स का मैं बता देता हूँ। हाइड्रोफोनिक्स हम किसको कहते हैं, जो आपका वाटर सॉल्यूशन के अंदर जो प्लांट ग्रो किया जाता है उसको हाइड्रोफोनिक्स कहा जाता है। और एयर के अंदर, एयर के अंदर जो है मॉइस्ट एयर का यूज करके क्या है प्लांट को ग्रो किया जाता है, उसको एरोपोनिक्स कहा जाता है, ठीक है।
उसको क्या कहा जाता है, एरोपोनिक्स कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, Varsha Uphaar is a variety of. Varsha Uphaar किसकी वैरायटी है आपको ये बताना है, चिल्ली की, कैबेज की, ओकरा की या अनियन की। तो देखिए वर्षा उपहार जो है आपकी एक ओकरा की वैरायटी है। किसकी वैरायटी है आपकी, ओकरा की वैरायटी है वर्षा उपहार। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका है, Contender is a variety of. Contender variety बतानी है आपको किसकी है। तो देखिए जो कॉन्टेंडर वैरायटी है आपकी किसकी है, फ्रेंच बीन की है, ठीक है। कॉन्टेंडर वैरायटी आपकी किसकी है, फ्रेंच बीन की ये एक वैरायटी है। नेक्स्ट है guar gum is extracted from. ठीक है, ग्वार गम किससे एक्सट्रैक्ट किया जाता है, तो ग्वार गम देखिए जो है ग्वार होती है आपकी, उससे एक्सट्रैक्ट किया जाता है, जिसका साइंटिफिक नेम क्या है, सिम्बोपोगोन सिम्बोपोगोन टेट्रागोनोलोबा, ठीक है। और इसका जो है अदर नेम क्या है, ग्वार को हम क्या बोलते हैं, क्लस्टर बीन भी बोलते हैं, ठीक है। ग्वार को क्या है हम क्लस्टर बीन भी बोलते हैं। तो ग्वार किससे एक्सट्रैक्ट की जाती है, क्लस्टर बीन से एक्सट्रैक्ट की जाती है। यहाँ पर आपका क्लस्टर बीन है, या फिर इसका जो है ग्वार भी इसका क्या है, ग्वार भी, क्लस्टर बीन को क्या है हम ग्वार भी बोलते हैं। जो इसका सीड होता है उसके एंडोस्पर्म से, सॉरी उसके कोटिलोडोन से क्या है आपका जो ग्वार गम है ये एक्सट्रैक्ट किया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, which of the following is an often cross pollinated crop. Often cross pollinated crop आपकी इनमें से कौन सी है। ऑफन क्रॉस पॉलिनेटेड क्रॉप का मतलब है कि जिसके अंदर क्या है 5 टू 30% क्या है आपका क्रॉस पोलिनेशन पाया जाता है। तो देखिए जनरली क्या है ये एग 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 प्लांट है या जिसको ब्रिंजल कहते हैं, ये क्या है आपका ऑफन क्रॉस पोलिनेटेड आता है। ये क्या है एक ट्राई स्टाइली, जो ट्राई स्टाइली होती है इसके अंदर पाई जाती है। सेल्फ इनकम्पैटिबिलिटी आपने सुनी होगी, सेल्फ इनकम्पैटिबिलिटी के अंदर जो है हेट्रोमॉर्फिक हेट्रोमॉर्फिक सेल्फ इनकम्पैटिबिलिटी होती है। उसके अंदर दो टाइप्स होते हैं आपके, डाईस्टाइली और ट्राईस्टाइली। ट्राईस्टाइली में क्या है तीन तरह के जो है आपके स्टेमन्स और एंथर्स प्रेजेंट होते हैं, तीन तरह के प्रेजेंट होते हैं, शॉर्ट, मीडियम और लॉन्ग। तो ये जनरली यह एग के अंदर पाई जाती है। बाकी तीनों क्या है आपकी सेल्फ पोलिनेटेड क्रॉप है, बाकी तीनों क्या है आपकी सेल्फ पोलिनेटेड क्रॉप है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, triploid watermelon variety is. Watermelon की ट्रिप्लॉइड वैरायटी कौन सी है? तो देखिए जो चार्ल्सटन ग्रे, ठीक है, चार्ल्सटन ग्रे क्या है आपकी लार्ज ओबलोंग वैरायटी है। जो इसका फ्रूट होता है काफी लार्ज होता है, लगभग 20 से 30 केजी का या 10 टू 15 केजी का इसका होता है फ्रूट, और जो कि क्या होता है ओबलोंग शेप में होता है, इस तरह ओबलोंग शेप में होता है, ठीक है। पूसा बेदेना क्या है आपकी ट्रिप्लॉइड वैरायटी है, ये क्या है आपकी सीडलेस वैरायटी है, ठीक है। इसके अलावा आपका अर्का मनिक, ठीक है, जो अर्का मनिक वैरायटी है आपकी, और जो शुगर बेबी, जो शुगर बेबी वैरायटी आपकी क्या है स्वीटेस्ट वैरायटी है, ठीक है। स्वीटेस्ट वैरायटी आपकी कौन सी है, शुगर बेबी है, जो कि कितने लगभग इसके अंदर 11 से 13% क्या है टीएसएस प्रेजेंट होता है। कितना, 11 से 13% इसके अंदर टीएसएस प्रेजेंट होता है, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है whiptail in cauliflower is caused by deficiency of, ठीक है, जो कॉलीफ्लावर के अंदर जो विपटेल होती है किसकी डेफिशिएंसी से होती है? कॉलीफ्लावर के अंदर जो विपटेल होता है किसकी डेफिशिएंसी से होती है? तो देखिए जो कॉलीफ्लावर के अंदर विपटेल होती है वो मोलिब्डेनम की डेफिशिएंसी से होती है, ठीक है। बोरोन की डेफिशिएंसी आप जो है कॉलीफ्लावर के अंदर ब्राउनिंग, जो ब्राउनिंग डिसऑर्डर होता है वो देखने को मिलता है। उससे क्या होता है, जो फ्लावर होता है वो ब्राउन कलर का हो जाता है और उसकी मार्केटिंग वैल्यू क्या है, कम हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका cracking of tomato in fruit is brought about by, ठीक है, पोटैटो जो टोमेटो है आपका उसके अंदर जो क्रैकिंग देखने को मिलती है उसका क्या रीजन होता है? पहला आपका जो है रेस्ट्रिक्टेड वाटरिंग, ठीक है, उसके बाद है आपका period of drought followed by sudden heavy watering, इसके अलावा आपका ओवर वाटरिंग, उसके बाद सॉल्ट इंजरी। तो देखिए जो फ्रूट के अंदर क्रैकिंग जनरली किसके बाद, अब period of drought followed by sudden heavy watering की वजह से होता है। इसके अलावा क्या है, जो टोमेटो के अंदर वाटरिंग है आपकी बोरोन की डेफिशिएंसी से भी होती है, इसके बोरोन की डेफिशिएंसी से भी जो है आपकी क्रैकिंग देखने को मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following flower style brinjal have, ठीक है, ब्रिंजल के पास कौन सी तरह की जो है फ्लावर स्टाइल होते हैं? अभी मैंने थोड़ी देर पहले ही बताया था, लॉन्ग स्टाइल भी होता है, मीडियम स्टाइल भी होता है और सूडो शॉर्ट स्टाइल भी होता है। तो ये क्या है, ऑल ऑफ दीज क्या होगा, इसका राइट आंसर होगा, ठीक है, ऑल ऑफ दीज क्या होगा, इसका राइट आंसर होगा। इसी की वजह से क्या होता है, इसके अंदर ऑफन क्रॉस पॉलिनेटेड इसको बोला जाता है, ठीक है। नेक्स्ट आपका knob is the economic part of, देखिए जो नोल कैबेज है इसका इकोनॉमिक पार्ट क्या होता है, इसका इकोनॉमिक पार्ट होता है आपका हेड, ठीक है। इसके अलावा जो कॉलीफ्लावर है इसका इकोनॉमिक पार्ट आपका क्या होता है, कर्ड, ठीक है। इसके अलावा जो आपका ब्रसेल्स स्प्राउट है इसका इकोनॉमिक पार्ट होता है बड, और इसका जो राइट आंसर है वो आपका है नोल खोल, ठीक है। नोब किसका इकोनॉमिक पार्ट है आपका, नोल खोल का क्या है, इकोनॉमिक पार्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है cytoplasmic male sterility is used for hybrid seed production in, जो साइटोप्लाज्मिक मेल स्टेरिलिटी है वो किसके प्रोडक्शन के लिए यूज की जाती है, तो वो जनरली अनियन के लिए यूज की जाती है, ठीक है, अनियन के प्रोडक्शन के लिए यूज की जाती है। इसके अलावा जो आपका देखिए जो टमाटो है, ओकरा है, पोटैटो है, इनके अंदर क्या है आपका जीएमएस यूज में की जाती है, लेकिन मोस्ट कॉमनली क्या है इनके अंदर hand emasculation and pollination method जो है यूज में लिया जाता है, ठीक है। Hand emasculation and pollination method क्या है जनरली यूज में लिया जाता है।
जी हाँ, हमारी एक स्टूडेंट ने कमेंट किया 72 का ऑप्शन ए जी ठीक है, बिल्कुल राइट है। नोल खोल क्या है, इसका राइट आंसर है। नोब क्या है, नोल खोल का जो है इकोनॉमिक पार्ट होता है। इसके अलावा देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, yellow vein mosaic of okra is transmitted by. जो येलो वेन मोजैक है ओकरा के अंदर किससे ट्रांसमिट होता है, आपका व्हाइट फ्लाई या फिर वेमेसिया टेबेकी जो क्या है इसका साइंटिफिक नेम है, उससे ट्रांसफर होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, sweet potato is propagated by. Sweet potato आपकी जनरली किससे प्रोपेगेट की जाती है? स्वीट पोटैटो जो आपकी है वो बाइन कटिंग से की जाती है। देखिए जो स्वीट पोटैटो होती है उसकी बाइन होती है, ठीक है, बेल होती है, उस बेल को क्या है कट करके सॉइल के अंदर लगाया जाता है, तो बाइन कटिंग से क्या है इसकी प्रोपेगेशन जनरली जो है की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, Pusa Manjari is a hybrid of. जो पूसा मंजरी है वो किसका हाइब्रिड है, बोटल गार्ड का, टोमेटो का, बेबी कॉर्न का या फिर काउपी का? तो देखिए जो पूसा मंजरी है ये आपकी बोटल गार्ड की बोटल गार्ड की हाइब्रिड है, जो कि किससे बनाई गई है आपकी पूसा शीतल और लीमा के क्रॉस से बनाई गई है, ठीक है। बोटल गार्ड जो पूसा मंजरी है आपकी ये किससे, पूसा शीतल, पूसा शीतल और लीमा के क्रॉस से ये बनाई गई है, ठीक है। किससे, पूसा शीतल और लीमा के क्रॉस से ये वैरायटी जो है आपकी डेवलप की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, Which of the following disorder is not due to boron deficiency? आपको बताना है इनमें से कौन सा डिसऑर्डर है जो बोरोन की डेफिशिएंसी से नहीं होता। क्रैक्ड स्टेम ऑफ सेलेरी बिल्कुल बोरोन की डेफिशिएंसी से होता है। ब्राउनिंग ऑफ कॉलीफ्लावर बोरोन की डेफिशिएंसी से होता है। स्प्लिटिंग ऑफ कैरेट बोरोन की डेफिशिएंसी से होता है। ब्लैक हार्ट ऑफ सेलेरी जी नहीं, ये किसकी डेफिशिएंसी होता है, कैल्शियम की डेफिशिएंसी से ये होता है। तो ऑप्शन ए क्या होगा, इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the tomato variety that set fruit in under hot temperature is. Hot temperature के अंदर कौन सी वैरायटी जो है फ्रूट सेट करती है, उसका जो वैरायटी का नाम है पूसा हाइब्रिड वन क्या है आपकी हॉट टेम्परेचर के अंदर जो है आपके फ्रूट सेट करते हैं। इसके अलावा पूसा शीतल क्या है आपकी विंटर सीजन की वैरायटी है, ठीक है। पूसा शीतल क्या है आपकी विंटर सीजन की जो है ये वैरायटी है, ठीक है। जो आपकी पूसा अर्ली ड्वार्फ है ये आपकी एक अर्ली ड्वार्फ है और डिटर्मिनेट डिटर्मिनेट ग्रोथ है इसके अंदर जो है आपको देखने को मिलती है। पूसा उपहार है इसके अंदर भी आपको जो है डिटर्मिनेट ग्रोथ देखने को मिलती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which of the following is are necessary for successful vegetable production. इनमें से जो है कौन सा है सक्सेसफुल वेजिटेबल प्रोडक्शन के लिए नेसेसरी है आपका क्वालिटी सीड, दूसरा ऑप्शन है इंप्रूव्ड कल्चरल प्रैक्टिसेस या फिर प्रॉपर प्लांट प्रोटेक्शन। देखिए बहुत ही इजी क्वेश्चन है, ऑप्शन डी क्या है इसका राइट आंसर होगा। ये सारी की सारी क्या है आपकी।
सक्सेसफुल वेजिटेबल प्रोडक्शन के लिए सारी की सारी नेसेसरी है। क्वालिटी सीड भी होना चाहिए, proper cultural improved cultural practices भी आपको यूज करनी है। इसके अलावा आपको क्या है, प्रॉपर प्लांट प्रोटेक्शन का भी ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, which among the following is perennial vegetable crop. इनमें से कौन सी पेरेनियल वेजिटेबल क्रॉप है? <coughs> तो, तो देखिए सॉरी स्टूडेंट, इसका राइट आंसर जो है ऑप्शन सी कॉक्सीनिया, या फिर इसको क्या बोलते हैं हम, ईवी गार्ड भी बोलते हैं, ठीक है, ईवी गार्ड भी इसको बोला जाता है। ये क्या है आपकी पेरिनियल वेजिटेबल है। कैसी वेजिटेबल है आपकी, पेरिनियल वेजिटेबल है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, the propagation of bush pepper is done by. जो आपका बुश पेपर होता है उसकी प्रोपोगेशन जनरली कैसे की जाती है आपको ये बताना है। तो ऑप्शन ए है जो इसका प्रोपोगेशन किससे होता है, रनर से, ठीक है। 81 का क्या है, ऑप्शन ए रनर से इसका क्या है, प्रोपोगेशन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, which crop has hermaphrodite flower but act as a unisexual flower. मतलब कि क्या है, उसके पास मेल और female part hermaphrodite bisexual flower होता है, लेकिन फिर भी क्या है वो यूनिसेक्सुअल फ्लावर की तरह बिहेव करता है। तो ब्लैक पेपर में भी होता है, नटमैग के अंदर भी होता है, क्लोव के अंदर भी होता है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन डी ऑल स्पाइस के अंदर क्या है आपका हर्माफ्रोडाइट फ्लावर होता है, लेकिन वो किस तरह यूनिसेक्सुअल फ्लावर की तरह एक्ट करता है। नेक्स्ट आपका वनीला। वनीला तो सबने सुना होगा, वनीला आइसक्रीम भी आपने खाई होगी, ठीक है। तो वनीला देखिए क्या है, वनीला इज प्रोपेगेटेड बाय, आपको बताना है वनीला कैसे प्रोपेगेट होती है। वनीला का भी देखिए एक प्लांट होता है, ठीक है, उसके ऊपर पॉड लगते हैं, जैसे आपके फ्रेंच भी राजमा होता है वैसे उसके ऊपर पॉड लगते हैं, उससे क्या है आपका बनाना जो वनीला है वो एक्सट्रैक्ट किया जाता है। तो वनीला जो जनरली है कैसे प्रोपोगेट किया जाता है आपको ये बताना है, फटाफट बताइए। वनीला आप लोगों ने सभी ने खाया होगा। तो देखिए वनीला का जो प्रोपोगेशन है स्टेम कटिंग से किया जाता है, ठीक है। वनीला का प्रोपोगेशन किससे किया जाता है, स्टेम कटिंग से किया जाता है। काफी सुंदर फूल आते हैं इसके ऊपर। The seed rate of cardamom per hectare, cardamom का जो है सीड रेट बताना है आपको। कार्डेमोम का जो जनरली सीड है पर हेक्टेयर का होता है 500 ग्राम, ठीक है, 500 ग्राम पर हेक्टेयर इसका सीड रेट जो है लिया जाता है कार्डेमोम का। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका असर्शन और रीजन का, ठीक है। देखिए असर्शन में क्या बोला गया है, cardamom fruit have to be harvested at full ripe stage, ठीक है। असर्शन ने कहा है कि जो कार्डेमोम फ्रूट होता है उसको फुल राइप स्टेज पे हार्वेस्ट करते हैं। रीजन देखिए क्या कह रहा है, fruit fully ripe has tendency to split on drying. ये बात ठीक है, रीजन की ये बात ठीक है, लेकिन क्या पूरी तरह से ठीक है? जी नहीं।
जो आपका कार्डेमोम है जनरली फुल राइप स्टेज पे करते हैं हार्वेस्ट, ठीक है। वो क्या करता है, इससे क्या होता है, उसकी स्प्लिटिंग हो जाती है जब उसको ड्राइंग करते हैं, लेकिन ये प्रॉपर रीजन नहीं है। देखिए जो कार्डेमोम है फुल राइप स्टेज पे इसलिए किया जाता है क्योंकि उस टाइम क्या होता है, जो उसके अंदर सीड होते हैं वो कम्प्लीटली क्या हो जाते हैं, ब्लैक कलर के हो जाते हैं, जिसकी मार्केटिंग वैल्यू क्या है, बहुत हाई होती है, और क्या होता है वो गुड क्वालिटी की आपकी कार्डेमोम होती है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, A and R are true, R is correct explanation of A. जी नहीं, आर क्या होगा, इसका आंसर होगा आपका बी, ठीक है। A and R are true, R is not correct explanation of A, ठीक है। जो ए और आर है दोनों करेक्ट है, लेकिन आर क्या है, जो रीजन है वो करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं कर पा रहा है किसका, असर्शन का, ठीक है, वो करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं कर पा रहा है। ऑप्शन बी क्या है, इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, the orchid grown as spice is, ठीक है, ऑर्किड ग्रोन स्पाइस is कौन सी है? तो देखिए जो बनीला है आपकी, ये क्या है, ऑर्किड ग्रोन स्पाइस है, ठीक है, ऑर्किड ग्रोन स्पाइस है। जो बनीला अभी हमने देखा था ना, बनीला जो आइसक्रीम निकलती है जहां से बनीला एक्सट्रैक्ट किया जाता है, वो क्या है आपका एक स्पाइस है, जो क्या है, ऑर्किड स्पाइस है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, the seed rate of turmeric is dash KG of rhizomes per hectare. जो टर्मरिक है आपको उसका सीड रेट बताना है कि पर हेक्टेयर में कितने राइजोम्स जो हैं, कितने केजी राइजोम्स यूज में लिए जाते हैं। तो देखिए जो टर्मरिक है उसके अंदर जो है 2500 राइजोम्स, 2500 केजी राइजोम्स यूज में लिए जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, dash is the ginger variety developed by high altitude research station Pottangi Orissa, ठीक है। उड़ीसा के अंदर इनमें से कौन सी जो है जिंजर वैरायटी डेवलप की गई थी? ऑप्शन बी सुरुचि, ठीक है, जो सुरुचि वैरायटी है ये क्या है आपकी उड़ीसा से डेवलप की गई थी। कहाँ से? हाई एल्टीट्यूड रिसर्च स्टेशन से, जो कि आपका कहाँ है, पतंगी के अंदर है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, the duration of coriander is, coriander का आपको ड्यूरेशन बताना है। तो जनरली देखिए जो कोरिएंडर का ड्यूरेशन होता है वो आपका कितना डेज का होता है, हंड्रेड डेज का जो है कोरिएंडर का ड्यूरेशन होता है, ठीक है। हंड्रेड डेज तक जो है सोइंग से लेके हार्वेस्टिंग तक हंड्रेड डेज की जो क्रॉप आपकी ये होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, dash seed spice is tolerant to frost and freezing weather. इनमें से कौन सी स्पाइस है जो कि आपकी क्या है, फ्रोस्ट से या फ्रीजिंग वेदर से क्या है, टॉलरेंट है? कोरिएंडर है, फेनल है, क्यूमिन है या फेनुग्रिक है। तो देखिए जो फेनुग्रिक जो आपकी मेथी होती है ये क्या है, फ्रोस्ट से क्या है, टॉलरेंट है, ठीक है, फ्रोस्ट से क्या होती है, ये टॉलरेंट होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, alternate bearing is associated with. Alternate bearing आपकी किससे एसोसिएटेड है, क्लोव से, नटमैग से, सिनेमोन से या फिर करी लीफ से।
देखिए ये जो सारे क्वेश्चन आपके मेडिसिनल एंड एरोमेटिक से पूछे हुए हैं, ठीक है। तो जो अल्टरनेट बियरिंग है आपकी वो किसमें अंदर होती है, क्लोव के अंदर होती है, ठीक है। क्लोव के अंदर क्या है आपको अल्टरनेट बियरिंग जो है देखने को मिलती है, मतलब एक साल फ्लावरिंग होती है उसके बाद नेक्स्ट ईयर क्या है आपकी फ्लावरिंग नहीं होती, जिस तरह जनरली क्या है जो आपकी मैंगो के अंदर भी देखने को मिलती है अल्टरनेट बियरिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका seedling progenies of nutmeg segregate into male and female in the ratio of. देखिए जो नटमैग होता है, नटमैग जो प्लांट होता है उसका जो फ्रूट होता है उसके अंदर दो सीड होते हैं, ठीक है। जब आप क्या है उसको ग्रो करते हैं तो उसके अंदर क्या है जो जनरली दो रेशियो में मतलब उसमें मेल और फीमेल क्या है इक्वल अमाउंट में मिलते हैं। 50% आपके मेल होते हैं, 50% क्या आपके फीमेल होते हैं, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा आपका ऑप्शन ए, ठीक है। ऑप्शन ए क्या होगा इसका राइट आंसर होगा। Quills, feathering and chips are the grades in, ठीक है। जो क्विल्स, फीदरिंग और चिप्स क्या है आपको बतानी है किसकी ग्रेड है। तो देखिए जो क्या है क्विल्स में क्या होता है, क्विल्स में देखिए मैं आपको इतना बताता हूँ क्विल्स क्या होती है, फीदरिंग क्या होती है और चिप्स क्या होती है, उसके हिसाब से आप अंदाजा लगा के अगर बता सकते हैं तो कमेंट कर दिएगा। देखिए क्विल्स क्या होती है, जब स्टेम होता है ना, जो आपका स्टेम प्लांट होता है उसके ऊपर से मेन कैम्बियम क्या है हटा दी जाती है, उसके बाद जो आपका मैच्योर स्टेम बनता है उसके ऊपर क्या है उसको स्क्रैच करके है जो क्विल्स को निकाला जाता है, ठीक है। जो फीदरिंग है आपकी ये क्या है बहुत ही बारीक जो है कैम्बियम होती है, बहुत ही बारीक छाल होती है, वो उसको क्या कहते हैं फीदरिंग बोलते हैं। चिप्स जो है आपका, चिप्स क्या होती है जो मैच्योर होती है और मोटी कैम्बियम होती है, काफी मोटी थिक जो है वो होती है, ठीक है। उसको हम क्या बोलते हैं कैम्बियम चिप्स जो बोलते हैं, ठीक है। ये तीनों ग्रेड्स आपकी किसके अंदर होती हैं, तीनों ग्रेड्स जो आपकी सिनेमोन के अंदर होती हैं, सिनेमोन के अंदर होती है या फिर दालचीनी जिसको बोलते हैं, दालचीनी जिसको बोलते हैं, जो कि आपका क्या है एक गरम मसाले के अंदर आता है दालचीनी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, direct sowing of periwinkle require seed rate. Periwinkle ठीक के लिए जो है सीड रेट कितना रिक्वायर्ड होता है, पेरीविंकल सदाबहार जिसको हम सदाबहार कहते हैं, ठीक है। सदाबहार जो है उसके लिए सीड रेट कितना होता है, देखिए जो सदाबहार होता है उसका सीड काफी छोटा छोटा होता है, तो जनरली जो है उसका सीड रेट आपका कितना होता है 2.5 केजी जो है उसका सीड रेट लिया जाता है। अगर ट्रांसप्लांटिंग के लिए बात की जाए तो 0.5 केजी क्या है उसका ट्रांसप्लांटिंग के लिए यूज में लिया जाता है, ठीक है। डायरेक्ट सोइंग के लिए आपका जो है 2.5 केजी लिया जाता है और जो आपका ट्रांसप्लांटिंग है उसके लिए 0.5 केजी क्या है पेरीविंकल या सदाबहार का जो सीड है यूज में लिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका मैच ऑफ द फॉलोइंग, इनको क्या है आपको मैच करना है। तो देखिए जो डिजिटैलिस है आपको बतानी है कि बाइनियल है, पेरिनियल है, स्टेमलेस एनुअल है या हर्बेसियस है, इसबगोल का, रिवोल्विया का और कोलियस का, ये आपको मैच करना है।
तो देखिए जो आपकी डिजिटैलिस होती है, डिजिटैलिस जनरली क्या है आपकी बाइनियल होती है। डिजिटैलिस आपकी कैसी होती है, बाइनियल प्लांट होता है आपका, ठीक है। इसके अलावा देखिए जो इसबगोल होता है, ठीक है, इसबगोल जनरली आपका क्या है, स्टेमलेस एनुअल होती है। इसबगोल क्या है आपका, स्टेमलेस एनुअल होती है। इसके अलावा देखिए जो आपका रो, रिवोल्फिया है, ठीक है, जो रिवोल्फिया प्लांट है ये आपका कैसा होता है, पेरिनियल प्लांट होता है। कैसा आपका पेरिनियल प्लांट होता है। और जो आपका कोलियस जो आपका लास्ट बचा है हर्बेसियस एनुअल होती है, ठीक है, हर्बेसियस एनुअल होती है। इस हिसाब से देखिए इसका राइट आंसर अगर कौन सा होगा, इस हिसाब से इसका राइट आंसर आपका बी का थर्ड, ठीक है, इस हिसाब से इसका राइट आंसर होगा आपका ये ऑप्शन बी क्या होगा, इसका राइट आंसर होगा, ठीक है स्टूडेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन जो है आपके पास, the sense sennoside content in Alexandrian senna is, ठीक है, अलेक्जेंड्रियन सेना के अंदर जो है सेनोसाइन सेनोसाइड कंटेंट कितना होता है। ये सेनोसाइड एक केमिकल है जो कि आपका अलेक्जेंड्रियन सेना के अंदर मिलता है, आपको बताना है कि ये कितना होता है, ठीक है। इसको हम क्या बोलते हैं, इंडियन सेना भी बोलते हैं, ठीक है। जो आपका अलेक्जेंड्रियन सेना है इसको इंडियन सेना भी कहा जाता है। तो देखिए इंडियन सेना के अंदर जो जनरली आपका टू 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 पॉइंट फाइव परसेंट क्या है आपका जो है अलेक्जेंड्रिन प्रेजेंट सेनोसाइड प्रेजेंट होता है। नेक्स्ट आपका lemon grass oil is obtained from, बहुत ही इजी क्वेश्चन है। लेमन ग्रास देखिए जो लेमन ग्रास से एक्सट्रैक्ट किया जाता है ऑयल, और इसका साइंटिफिक नेम क्या है आपका सिम्बोपोगान फ्लेक्सुएसस, ठीक है, सिम्बोपोगान फ्लेक्सुएसस से क्या है ये लेमन ग्रास ऑयल एक्सट्रैक्ट किया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका जेरेनियम इज प्रोपोगेटेड थ्रू, जो जेरेनियम होता है उसको किस तरह से प्रोपोगेट किया जाता है। देखिए जेरेनियम का जो बोटनिकल नेम अगर मैं बताऊं तो जेरेनियम जो आपका है ये ना पेलार्गोनियम ग्रेबियोलेंस, ठीक है, पेलार्गोनियम ग्रेबियोलेंस क्या है, ये किसका बॉटनिकल नेम है आपका, जेरेनियम का बॉटनिकल नेम है। तो जेरेनियम का आपका प्रोपोगेशन किस तरह से किया जाता है वो आपको बताना है। तो जेरेनियम का जो प्रोपोगेशन है जनरली कैसे किया जाता है, टर्मिनल कटिंग से किया जाता है, ठीक है, टर्मिनल कटिंग से क्या है जेरेनियम का जो है प्रोपोगेशन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, करेक्टली मैच्ड करना है आपको। ये मेंथा की क्या है डिफरेंट स्पीसीज दी गई हैं, उनके बॉटनिकल नेम दिए गए हैं और ठीक है। तो देखिए जो आपका मेंथा अर्बेंसिस होता है, मेंथा अर्बेंसिस किसको कहा जाता है, जापानीज मिंट को कहा जाता है, ठीक है। मेंथा अर्बेंसिस किसको कहते हैं, जापानीज मिंट को जो है मेंथा अर्बेंसिस कहा जाता है। मेंथा पिपरेटा आपका जो है, मेंथा पिपरेटा आपका कहा जाता है किसको।
पेपरमेंट को कहते हैं, ठीक है। मेंथा पिपरेटा किसको कहा जाता है? पेपरमेंट को कहा जाता है। और इसके अलावा जो है मेंथा साइट्रेटा जो है किसको कहा जाता है? बर्गामोंट को कहा जाता है। तो इसका जो करेक्ट राइटली मैच्ड कौन सा है आपका? ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। इसके अलावा देखिए मेंथा स्पाइकेटा आपको किसको कहा जाता है? मेंथा स्पाइकेटा है जो जनरली स्पीयरमिंट को बोला जाता है, ठीक है। ऑप्शन डी क्या होगा? इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका C I M Kanchan is a variety of, C I M Kanchan है, आपको वैरायटी बतानी है किसकी है, सी I am कंचन किसकी वैरायटी है। तो देखिए ओसिम ओसियम सैंक्टम आपका क्या होता है? तुलसी। ओसियम सैंक्टम क्या होता है आपका? तुलसी जिसको हम कहते हैं, ठीक है। ये जो है आपका ये वेटिवेरिया जिजेनोइड्स या फिर पैलेग्रोनियम ग्रेवलेंस, ये मैंने बता दिया आपको, इसको क्या कहते हैं? जेरेनियम बोलते हैं, ठीक है। इसको क्या बोलते हैं हम? जेरेनियम बोलते हैं। और वेटिवेरिया जेजेनोइड्स को हम क्या कहते हैं? इसको हम कहते हैं खुश, ठीक है। जो खुश होती है इसको हम क्या कहते हैं? खुश कहते हैं, ठीक है। और पोगेस्टेमोन पैचोली को हम क्या कहते हैं जनरली जो है रोज जेरेनियम, ठीक है। पोगेस्टेमोन कोचोली को हम क्या कहते हैं? ये जनरली जो आपकी जो मिंट होता है ना, पुदीना होता है, ठीक है, जो पुदीना होता है उसी की तरह ये प्लांट होता है, ठीक है। इसको हम क्या कहते हैं? पैचोली बोलते हैं, ठीक है। जो जो मिंट होता है आपका उसी की फैमिली का होता है और उसी तरह ये ये जनरली नजर आता है, ठीक है। तो ये आपके फिलहाल के अभी हंड्रेड क्वेश्चन और हैं, इनको हम नेक्स्ट पार्ट में आपको सॉल्व करवाएंगे। फिलहाल के लिए इतने ही, वीडियो काफ़ी लंबी हो चुकी है, ठीक है स्टूडेंट। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। इसके अलावा जो है आपके लिए एक इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन और है, अगर जो आप लोग हैं OPSC assistant agriculture officer exam की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो हमारे द्वारा ये कोर्स चलाया जा रहा है आपके लिए, ठीक है। आप इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं और अपने करियर को और अपने एम को पा सकते हैं, ठीक है। तो इस वीडियो के अंदर क्या है, आपको 250 प्लस वीडियोस मिल जाएंगी, ठीक है। इस इस कोर्स के अंदर जो आपको 250 प्लस वीडियोस मिल जाएंगी। इसके अलावा क्या है, आपको पीडीएफ फॉर्म में नोट्स मिल जाएंगे जिनको आप डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही साथ आपको है 20 प्लस जो है मॉक टेस्ट जो है आपको प्रोवाइड करवाए जाएंगे, जो कि क्या है आपके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर के बेस पे और सिलेबस के बेस पे आपको मिल जाएंगे। नेक्स्ट है आपका जो है इंटरव्यू के लिए आपको गाइडलाइंस दी जाएगी। साथ ही साथ जो है 24 इंटू सेवन आवर्स के लिए आपको जो है वीडियो रिकॉर्डेड वीडियो रिकॉर्डेड अप्लाई करवाई जाएंगी, जो कि आप कभी भी उनको आप देख सकते हैं। इसके अलावा आपका कोई डाउट है वो भी आपका सॉल्व करवाया जाएगा। इस कोर्स का जो प्राइस है सिर्फ और सिर्फ thirty nine hundred ninety nine rupees है। अगर आप इस कोर्स को ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप हमारी ऐप Agriculture & GK से परचेज कर सकते हैं या हमारी वेबसाइट agriculturegk.in से भी इसको परचेज कर सकते हैं, ठीक है। परचेज करने का जो लिंक है आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। कॉन्टैक्ट नंबर करना, अगर आपको कोई डाउट हो, कॉन्टैक्ट करना हो तो कॉन्टैक्ट नंबर भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।
ठीक है, चलिए मिलते हैं। अगर वीडियो आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक कर दीजिएगा, कमेंट कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा। और अगर अभी तक आपने जो है हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि जो आने वाली नेक्स्ट वीडियो है उसका अपडेट आपको सबसे पहले मिल सके। ओके, thank you. खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, मिलते हैं नेक्स्ट।